Hey guys welcome back to Knowledge Treasure Hunters I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और पढ़ाई भी शानदार चल रही होगी। आपको तो पता ही है कि हमने पी टी थ्री सिक्सटी फाइव की सीरीज़ को स्टार्ट किया था, जो ऑलरेडी हम कवर कर चुके हैं। उसके बाद में आते हैं हमारे अपडेटेड मटेरियल्स वो भी दो पार्ट में आते हैं। ऑलरेडी हम फ़र्स्ट पार्ट को कंप्लीट कर चुके हैं। सेकेंड पार्ट भी ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है। आज हम उसका लास्ट पार्ट करेंगे और जिससे हमारा सेकेंड अपडेटेड मटीरियल है, वो भी कंप्लीट हो जाएगा। आज हम देखने वाले हैं सबसे पहले SOCIAL ISSUES को। तो SOCIAL ISSUES में क्या क्या आया है क्या क्या पढ़ना है, चलो जानते हैं। सबसे पहले हम पढ़ेंगे इसमें draft national curriculum framework for school education. तो education हमें पता है कि education सेक्टर में हम जानते हैं कि ऑलमोस्ट बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो बोलते हैं कि हमारे education सिस्टम में इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है, कि हम पढ़ तो लेते हैं बट जॉब नहीं मिल रही है, हम पढ़ाई कुछ और कराई जाती है और जब हम जॉब के लिए जाते हैं तो हमसे पूछा कुछ और ही जाता है, राइट। तो इस तरीके की प्रॉब्लम्स हम देख रहे हैं कि बहुत सारे बच्चे फेस करते हैं कि उन्होंने टॉप करा है, पढ़ाई तो की है, बट क्या होता है कि जब वो अपनी फील्ड एरिया में उतरते हैं तब वो उसमें फेल हो जा रहे हैं। तो इतनी इम्प्रूवमेंट की हमें ज़रूरत है। इसीलिए अब क्या हो रहा है, education के सेक्टर में कई सारे रिफॉर्म्स आ रहे हैं। तो अभी क्या हुआ है कि जो हमारी मिनिस्ट्री ऑफ education है उसने क्या किया है कि national curriculum framework for school education का जो प्री ड्राफ्ट है उसको रिलीज़ किया है और पब्लिक फीडबैक के लिए इसको रिलीज़ किया गया है। पब्लिक से पूछा जा रहा है कि भाई देखो ये हमारा ड्राफ्ट बनकर तैयार हुआ है फ्रेमवर्क का, और आप बताएँ कि इसमें क्या इम्प्रूवमेंट हम कर सकते हैं, क्या ये ठीक है कि नहीं ठीक है। आप अपने कुछ सजेशंस अगर देना चाहें तो दे सकते हैं। ओके, तो आप ये जो propose national curriculum framework for school education है इसके बारे में जानते हैं। तो ये क्या करेगा, ये गाइड करेगा कि जो टेक्स्ट बुक्स है, जो करिकुलम बनने वाला है, हमारा जो बुक्स हम पढ़ते हैं, ठीक है, तो हमारे होता है ना कि फर्स्ट क्लास में ये वाली बुक्स चलेंगी, सेकंड क्लास में ये चलेंगी, टेंथ क्लास तक आते आते आपको ये वाली बुक्स पढ़नी है, राइट। तो क्या है कि हमारी बुक्स जो है पहले से डिटरमाइंड होती हैं, उसमें क्या सिलेबस होना चाहिए वो पहले से डिटरमाइंड होता है। तो कैसे उन टेक्स्ट बुक्स को हम डेवलप करेंगे, उसके डेवलपमेंट को गाइड करेगा ये फ्रेमवर्क। साथ ही साथ में जो नेशनल education पॉलिसी हमारी आई है उसके अकॉर्डिंग सारा करिकुलम होना चाहिए, उसके अकॉर्डिंग हमारा सिलेबस होना चाहिए, ये भी ये इंश्योर करेगा। अब जो हमारा national curriculum framework for school education है, लास्ट टाइम जब ये रिवाइज हुआ था तो 2005 में रिवाइज हुआ था, ठीक है, और उसी के अकॉर्डिंग ही अभी जो हम एन बुक्स को पढ़ते हैं, ठीक है। तो जो एनसीईआरटी बुक्स में हम पढ़ रहे हैं उसमें सिलेबस देख रहे हैं कि अच्छा ये ये सिलेबस पढ़ना है, इसमें ये ये टॉपिक्स कवर हो रहे हैं, इस क्लास में इतने टॉपिक्स पढ़ने हैं, तो ये सारा कुछ जो है वो 2005 में जो डिसाइड हुआ था उसी के अकॉर्डिंग चल रहा है। टारगेट एज क्या है? टारगेट एज इसमें क्या है, तीन साल से लेकर 18 साल के बच्चों के लिए जो करिकुलम पढ़ना है उनको, उनको जो education प्रोवाइड करनी है वो इसमें टारगेट की गई है। साथ ही साथ में ये रिस्ट्रक्चर करेगा बहुत सारे एस्पेक्ट्स क्लासरूम के कि कौन-कौन से सब्जेक्ट कौन सा बच्चा लेगा, उसके क्या चॉइस होनी चाहिए सब्जेक्ट में, वो कौन-कौन से सब्जेक्ट ले सकता है कौन से नहीं, किस तरीके से उनको हमें पढ़ाना है और उनका असेसमेंट कैसे होगा कि भाई उनको समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है, तो किस तरीके से हम उनको असेस करेंगे, ये सारी चीज़ें भी यहाँ पर देखी जाएंगी। नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क और नेशनल education पॉलिसी 2020 की अगर हम बात करें तो नेशनल education पॉलिसी एक कॉम्प्रिहेंसिव फ्रेमवर्क है जो कि हमारी कंट्री में education का कैसे डेवलपमेंट होगा उसको गाइड करती है। education का डेवलपमेंट साथ ही साथ में उसका रेगुलेशन, उसकी प्रमोशन को भी ये ध्यान में रखती है। National curriculum framework, framework for early childhood care and education जो है वो ऑलरेडी प्रिपेयर हो चुका है। और बाकी क्या है कि जो आपका नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क है टीचर education के लिए और अडल्ट education के लिए वो अभी तैयार हो रहा है। नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क जो है वो क्या करता है, जो हमारी एम है, जो कमिटमेंट है नेशनल education पॉलिसी की, उसको ये लाइफ में लेकर आता है, उसको हम कह सकते हैं कि उसको इम्प्लीमेंट करने में हेल्प कर रहा है। ह्यूमन कैपेसिटीज़ को पूरी तरीके से ये क्या करेगा, डेवलप करेगा, ठीक है, उनकी वैल्यूज़ को और ज़्यादा नर्चर करेगा। साथ ही साथ में पेडागोगी प्रैक्टिसेस और कल्चर जो है वो आपका डेवलप होना चाहिए, ठीक है। कल्चर को हम ऐसा ना हो कि हम डेवलप होते जाएं और कल्चर को अपना पीछे छोड़ दें, कल्चर को साथ लेकर हमें अपना डेवलपमेंट करना है, इस पर भी ध्यान दिया जाएगा। इंटीग्रेटिव और होलिस्टिक डेवलपमेंट होगा, इक्वल स्टेटस के साथ में सारे सब्जेक्ट्स और लर्निंग डोमेन्स जो है वो इंटीग्रेट की जाएंगी और जितने भी एड्रेसेस हैं उनको, उनके जितने भी चैलेंजेस हैं उनको एड्रेस किया जाएगा। नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क की अगर हम बात करें तो इसमें क्या-क्या आता है, तो इसमें आता है national curriculum frame, framework for early childhood care and education, national curriculum framework for school education, national curriculum framework for teacher education and national curriculum framework for adult education. अभी जो चेंजेस हमने प्रपोज किए हैं उसमें क्या है, तो क्लास वाइज अप्रोच ली जाएगी, ठीक है। जो बच्चे तीन से आठ साल के हैं, प्री स्कूल से क्लास सेकेंड तक पढ़ते हैं, तो उनको क्या करा जाएगा, टॉयज़ का यूज़ करके, पजल्स का यूज़ करके या फिर अलग-अलग स्टोरी सुनाकर उनको पढ़ाया जाएगा। मिडिल स्टेज में है जो कि सिक्स सेवेंथ एट्थ में है, तो उनको नेचुरल और सोशल साइंसेज जो है वो पढ़ाई जाएंगी। टेक्स्ट बुक्स जो हैं वो, अ, यहाँ पर टेक्स्ट बुक्स अब इंक्लूड हो जाएंगी, टेक्स्ट बुक्स का यूज़ करते हुए पढ़ाया जाएगा। नाइन्थ टेंथ के जो स्टूडेंट्स हैं उनको सिक्सटीन कोर्सेज जो हैं वो पढ़ाए जाएंगे आठ अलग-अलग एरियाज में, जैसे ह्यूमैनिटीज़ हो गया, मैथ्स हो गया, साइंस हो गया, तो अलग-अलग तरीके से इनको पढ़ाया जाएगा। इलेवेंथ और ट्वेल्थ की बात अगर हम करें तो।
चॉइस बेस्ड कोर्सेज मिलेंगे, ठीक है। जैसे कि सेमेस्टर सिस्टम यहाँ पर होगा एग्जामिनेशन का और ग्रेड पॉइंट्स दिए जाएंगे क्लास ट्वेल्थ में। इंटीग्रेशन की बात करें तो आर्ट, ह्यूमैनिटीज़ और साइंस अब अलग-अलग हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं रहेगा, उनको अलग-अलग डिवाइड करना इतना ज़रूरी नहीं है, इतना हार्ड सेपरेशन उनका नहीं होगा। अकेडमिक ईयर और स्कूल शेड्यूल की बात करें तो यहाँ पर स्पेसिफिक फ्रेमवर्क बनाया गया है जिसमें बताया गया है कि 180 दिन ही स्कूल खुलेगा या फिर बोल सकते हैं 34 वीक्स तक ही स्कूल जो है वो खुलेगा। इसमें क्या है कि फाइव एंड हाफ डे का वीक शेड्यूल रहेगा जिसमें 29 वर्किंग आवर्स होने चाहिए स्टूडेंट्स के लिए और पीरियड्स है वो 40 मिनट से ज़्यादा के नहीं होने चाहिए क्लास एट तक, और क्लास नाइन्थ से हम कह सकते हैं कि पीरियड्स जो है, क्लास पीरियड्स जो होते हैं वो 50 मिनट से ज़्यादा के नहीं होने चाहिए। और क्या रिकमेंडेशंस दी गई हैं तो मॉड्यूलर बोर्ड एग्जामिनेशंस ऑफर किए जाएंगे। अभी तक सिंगल एग्जामिनेशन होता था साल के बाद में, अब क्या है मॉड्यूलर बोर्ड एग्जामिनेशंस होंगे। प्री ड्राफ्ट जो हमारा, अ, करिकुलम आया है उसमें कहा गया है कि एंशिएंट इंडियन नॉलेज सिस्टम जैसे है उसको भी हम क्या कर सकते हैं, इंटीग्रेट कर सकते हैं। पंच कोश सिस्टम है उसको मॉरल डेवलपमेंट के लिए यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो एंशिएंट जो हमारी, अ, पहले की जो हमारी, अ, बहुत सारे लिटरेरी टेक्स्ट हैं, ठीक है, बहुत सारी हमारी education है, बहुत सारी नॉलेज है, तो वो हम भूलते चले जा रहे हैं, तो उसको ना भूले बच्चे, इसलिए उसको भी हम साथ में इंटीग्रेट कर देंगे बच्चों की जो भी education करिकुलम है उसमें, ठीक है। छः प्रमाण कौन कौन से हैं, तो प्रत्यक्ष है, अनुमान है, उपमान है, अ-, अर्थपति है, अनुपालवदी है और शब्द है, तो इनको भी हम इंक्लूड किया जाएगा। नेक्स्ट है national credit framework. National credit framework क्यों है न्यूज़ में, तो यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन जो यूजीसी है उसने अभी क्या किया है, नेशनल क्रेडिट फ्रेमवर्क को रिलीज़ किया है। अब ये नेशनल क्रेडिट फ्रेमवर्क क्या होता है, ये एक inclusive one single meta framework है जो कि क्या करता है, क्रेडिट्स को इंटीग्रेट करता है, जो कि हमने मतलब स्टूडेंट्स ने स्कूल education में, हायर education में, वोकेशनल और स्किल education में जितने भी क्रेडिट्स को अर्न किया है वो सब इंटीग्रेट हो जाएंगे इस फ्रेमवर्क में, ठीक है। इसमें क्या हुआ, क्वालिफिकेशन फ्रेमवर्क्स होंगे higher education, vocational, skill education के लिए, ठीक है। अब इसमें कौन-कौन से यहाँ पर क्वालिफिकेशन फ्रेमवर्क है, तो national higher education qualification framework, national skills qualification framework, national curriculum framework, national school education qualification framework. अब इससे होगा क्या कि गाइडलाइंस मिलेंगी जो कि स्कूल्स, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ फॉलो करेंगे क्रेडिट सिस्टम को अडॉप्ट करने के लिए। साथ ही साथ में स्टूडेंट्स है वो क्रेडिटाइज कर एक्सपर्टीज़ को अचीव कर पाएंगे इंडियन नॉलेज सिस्टम में, जैसे कि वेद है, पुराण है, उसमें भी उनको क्या होगा, एक्सपर्टीज़ मिल सकती है। अब कुछ की हाईलाइट्स भी हैं, जैसे कि हमारा क्रेडिट लेवल सिस्टम है जो कि education को आठ लेवल पर डिवाइड करता है, ठीक है। एक से चार लेवल तक के जो है वो स्कूल education रहेंगे, पाँच से आठ तक की जो लेवल है वो हायर education की रहेगी। वोकेशनल और ट्रेन, अ, education और ट्रेनिंग क्रेडिट लेवल जो है वो एक से आठ तक के रहेंगे, ठीक है, जहाँ पर एक जो है लोएस्ट रहेगा और आठ जो है हाईएस्ट रहेगा। Different means to earn credit, अब अलग-अलग तरीके से हम क्या कर सकते हैं, क्रेडिट को अर्न कर सकते हैं, चाहे वो अकेडमिक तरीका हो, वोकेशनल हो या फिर एक्सपेरिमेंट, एक्सपीरियंशियल लर्निंग हो। इंटीग्रेशन करेंगे अर्न क्रेडिट्स का, ठीक है। स्कूल education vocational skill में जैसे ही हमने अर्न किए हैं उनको सबको इंटीग्रेट कर लिया जाएगा। मल्टीपल एंट्री और एग्जिट ऑप्शंस हमारे पास में रहेंगे कि हम एंटर एग्जिट री एंटर कर सकते हैं एजुकेशनल इकोसिस्टम में कभी भी अपने करियर के किसी भी टाइम पर। नोशनल लर्निंग आवर्स की बात करें तो इसका मतलब होता है कि एवरेज स्टूडेंट को कितना टाइम चाहिए अपने क्लासेस को अटेंड करने के लिए, टेस्ट, टेस्ट में अपीयर होने के लिए और असाइनमेंट्स को सबमिट करने के लिए। वो टाइम पीरियड क्या है, नोशनल लर्निंग आवर्स होते हैं, जो कि 1200 आवर्स हर साल पर साल जो है 1200 आवर्स फिक्स किए गए हैं। जो भी क्रेडिट्स अभी अर्न किए जाएंगे वो कहाँ पर स्टोर होंगे, वो अकेडमिक बैंक्स ऑफ क्रेडिट्स में स्टोर होंगे। नेक्स्ट है राइट टू हेल्थ। अब ये चर्चा में क्यों है, तो अभी हुआ ये है कि राजस्थान जो है वो पहली इंडियन स्टेट बन गई है जिसने राइट टू हेल्थ एक्ट को इनेक्ट कर दिया है। Right as a health and right to health India में क्या है, कैसे है, चलो जानते हैं। तो जो राइट टू हेल्थ का स्कोप क्या है, राइट टू हेल्थ जो है ना केवल टाइमली और अप्रोप्रिएट हेल्थ केयर तक पहुंचता है, बल्कि जो भी डिटर्मिनेंट है हेल्थ के वो भी ये इसमें, अ, जो है कवर होते हैं। जैसे कि सिर्फ ये नहीं है कि आप जो है बीमार हो गए तो बीमार हो गए तो आपको दवाई मिल गई टाइम पर तो हम बोल देंगे कि राइट टू हेल्थ है आपके पास, नहीं। इसके साथ साथ आपको साफ पानी मिलना चाहिए, ऐसा पानी मिलना चाहिए जो सेफ हो, आप उसको पीने लायक पानी हो, ठीक है। बहुत एडिक्वेट सैनिटेशन मिलनी चाहिए, ऐसा नहीं कि साफ़ सफाई नहीं, गंदगी में आप रह रहे हैं, ठीक है। जो भी जहाँ पर आप जॉब करते हैं वहाँ का जो कंडीशन एनवायरनमेंट है वो साफ़ सुथरा होना चाहिए। हेल्थ रिलेटेड education आपके पास में होनी चाहिए, इंफॉर्मेशन भी प्रोवाइड करनी चाहिए। तो ये सारा भी राइट टू हेल्थ में ही आता है। ऐसा नहीं है कि आपको बिल्कुल गंदा पानी दिया जा रहा है पीने के लिए, और पानी अवेलेबल ही नहीं कराया जा रहा है और आपसे बोल दिया कि नहीं आप बीमार होंगे तो आपको दवाई मिल जाएगी तो आपके पास राइट टू हेल्थ है, नहीं, ऐसा नहीं है। बीमार होने से पहले भी जो चीज़ें हमें स्वस्थ रखने के लिए ज़रूरी है वो भी हमें राइट टू हेल्थ के अंडर प्रोवाइड की जाएंगी। कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन की बात करें तो राइट टू हेल्थ जो है वो आर्टिकल 21 जो है राइट टू लाइफ इसके अंडर ही कवर होता है। अब कुछ इनिशिएटिव्स लिए गए हैं राइट टू हेल्थ के लिए, जैसे कि नेशनल हेल्थ पॉलिसी 2017 लेकर आए थे, जिसमें हम हाईएस्ट पॉसिबल लेवल पर हेल्थ जो है और वेलबींग है लोगों को पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं। नेशनल हेल्थ मिशन जो है इसमें दो सब मिशंस इंक्लूडेड हैं, पहला है नेशनल रूरल हेल्थ मिशन और दूसरा national urban health mission. Ayushman Bharat योजना भी हम लेकर आए हैं, जिसमें हम comprehensive health care services deliver कर रहे हैं। टेली मानस लेकर आए हैं, जिसमें हम मेंटल हेल्थ केयर प्रोवाइड कर रहे हैं लोगों के लिए। प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना भी लेकर आए गई, आई गई है, जिसमें हम हेल्थ इंश्योरेंस प्रोवाइड करते हैं। मल्टीपल अदर इनिशिएटिव्स कौन-कौन से हैं, फूड सिक्योरिटी को लेकर आए हैं, housing, sanitation, mitigation, adaptation, climate change के लिए, पोल्यूशन को रिड्यूस करने के लिए बहुत सारे इनिशिएटिव्स भी हम लेकर आए हैं।
अब राइट्स रूलिंग्स जो कि सुप्रीम कोर्ट की हैं, तो राइट टू फूड जो है किस किस केस के अंडर हमको मिला है, तो People's Union of Civil Liberties versus Union Government जो है हमारी, उसके अंडर हमको क्या मिला है, राइट टू फूड मिला हुआ है। ठीक है, राइट टू क्लीन एनवायरनमेंट हमें एम सी मेहता जो है केस में मिला है। फिर right to emergency medical aid जो है वो ये परमानंद कतरा वर्सेस जो केस हुआ था उसमें हमें ये right to emergency medical aid मिला। नेक्स्ट बात करते हैं रेयर डिजीजेस की, मतलब ऐसे डिजीजेस जो बहुत रेयर हैं। अब ये चर्चा में क्यों रही, क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट ने क्या किया है, जितने फूड और ड्रग्स हैं जो रेयर डिजीजेस के हैं, जो कि लोग इंपोर्ट करते हैं अपने पर्सनल यूज़ के लिए, उस पर कस्टम ड्यूटी को हटाने का फैसला लिया है। सेंट्रल गवर्नमेंट ने कहा है कि ऐसी फूड या फिर ऐसी ड्रग्स, ऐसी दवाइयाँ जो कि हमारे इंडिया के लोग इंपोर्ट करते हैं जिससे कि वो अपना पर्सनल यूज़ कर पाएँ, अपनी कंजम्पशन के लिए ले पा रहे हैं, तो उन पर अब कस्टम ड्यूटी नहीं लगेगी। ठीक है, अब ये बेनिफिट को अवेल अगर करना है तो लोग जो इसको इम्पोर्ट कर रहे हैं उनको एक सर्टिफिकेट लेना होगा। कहाँ कहाँ से सर्टिफिकेट ले सकते हैं वो? जन सेंट्रल डायरेक्टर जनरल से ले सकते हैं, डेप्यूटी डायरेक्टर जनरल या फिर assistant director general of health services से भी ये सर्टिफिकेट मिल सकता है। Director general of state health services या फिर डिस्ट्रिक्ट मेडिकल ऑफिसर और सिविल सर्जन से भी ये सर्टिफिकेट मिल सकता है। दूसरे इनिशिएटिव्स जो हैं रेयर डिजीज़ के लिए वो कौन कौन से और इनिशिएटिव्स हैं, तो national policy for rare diseases आई थी 2021 में, जो हमारी सरकार ने लॉन्च की है, जिससे कि जो पेशेंट रेयर डिजीजेज से सफ़र कर रहे हैं उनका ट्रीटमेंट हो सके। अभी हुआ ये है कि जो हमारी यूनियन हेल्थ मिनिस्ट्री है उसने क्या किया है, छः और रेयर डिजीजेज को इंक्लूड कर लिया अलग अलग ग्रुप्स में, ठीक है, under the national policy for rare diseases जो हमारा है 2021 की भी पॉलिसी है, इसके अंदर छः और रेयर डिजीज़ को इंक्लूड किया गया है। अब बात आएगी कि भाई कौन कौन से छः और डिजीज़ हैं जो कि रेयर हैं और इंक्लूड कर ली गई हैं, तो है Laron's syndrome, Wilson's disease, congenital adrenal hyperplasia, neonatal onset multisystem inflammatory disease, hypophosphatic rickets and atypical haemolytic lytic uraemic syndrome. ठीक है, अब यहाँ पर जो है नेक्स्ट हमने जो इनिशिएटिव लिया है वो है पीएलआई स्कीम लेकर आए हैं फार्मास्यूटिकल्स के लिए। इस स्कीम के अंडर जो मैन्युफैक्चरर्स हैं जो कि डोमेस्टिक प्रोडक्शन को चूज़ कर रहे हैं, अलग अलग प्रोडक्ट जो है वो ख़रीद रहे हैं डोमेस्टिक प्रोडक्शन से, जैसे कि ऑर्फन ड्रग्स जो है, ठीक है, तो वो क्या कर सकते हैं, उनको फाइनेंशियल इंसेंटिव्स मिलेंगे। नेक्स्ट है digital portal for crowd funding. जो department of health and family welfare है उसने डिजिटल पोर्टल बनाया है क्राउड फंडिंग के लिए, और वॉलंटरी हम डोनेशन दे सकते हैं उन पेशेंट्स के लिए जो कि रेयर डिजीज़ से सफ़र कर रहे हैं। नेशनल रजिस्ट्री भी बनाई गई है जहां पर ऐसे लोग जो कि रेयर डिजीज़ से सफ़र कर रहे हैं उनसे रिलेटेड डेटा जो है वो स्टोर होगा। अब रेयर डिजीज़ कौन से होते हैं, रेयर डिजीज़ इसके लिए हम इतनी पढ़ाई कर रहे हैं, तो रेयर डिजीज़ को जानते हैं।
डब्ल्यू एच ओ है, उसने कहा है कि रेयर डिजीज़ वो डिजीज़ होती हैं जो कि लाइफ लॉन्ग डिजीज़ रहती है। ज़िंदगी भर अगर एक बार एक बार बीमारी लग गई तो ज़िंदगी भर बीमारी रहेगी, या फिर जो एक हज़ार लोगों में एक या फिर एक से भी कम लोगों को होती है, एक से कम क्या, एक लोग जो है उसको ही ये बीमारी होगी, ठीक है। तो मतलब एक हज़ार लोग एक जगह पर खड़े हैं, समझ लो पॉपुलेशन है एक हज़ार की, तो उनमें से कोई एक, एक, एक दो लोग हैं जिनको ये बीमारी हो गई है, तो हम बोलते हैं ये बहुत रेयर डिजीज़ है, ठीक है। अच्छा, अभी बात करें तो लगभग सात हज़ार ऐसी डिजीजेज है जो अभी रेयर डिजीजेज है, ठीक है। अस्सी परसेंट रेयर डिजीज जेनेटिक होती हैं और इसीलिए वो जल्दी ठीक नहीं होती, क्रोनिक होती हैं। वन पॉइंट फोर परसेंट जो न्यू बॉर्न चिल्ड्रन है वो रेयर डिजीज से ही सफ़र कर रहे होते हैं, वो पैदा ही इन डिजीजेज के साथ में होते हैं। बहुत सारे रेयर डिजीज जो है उसकी वजह से प्री मैच्योर डेथ हो जाती है इन्फेंट्स की, यंग चिल्ड्रन के। बच्चा जो है वो ज़िंदगी अपनी शुरू ही नहीं कर पा रहा है, उससे पहले उसकी डेथ हो गई, ठीक है। तो रेयर डिजीज़ जो है वो लगभग पाँच परसेंट वर्ल्ड वाइड पॉपुलेशन को अफेक्ट कर रही है और ज़्यादातर जो रेयर डिजीज़ है इससे परमानेंट डिसेबिलिटी हो जाती है। ट्वेंटी नाइन फरवरी जो है उसको रेयर डिजीजेज डे के तौर पर सेलिब्रेट किया जाता है। नब्बे परसेंट से भी ज़्यादा रेयर डिजीज़ जो है उनको F D A approve treatment मिलता ही नहीं है। जितने भी पीडियाट्रिक कैंसर्स हैं वो रेयर होते हैं। अब कुछ साइलेंट सेलिएंट फीचर्स हैं एन पी आर डी दो हज़ार इक्कीस के, ठीक है। रेयर डिजीज जो पॉलिसी है उसके अगर हम फीचर्स को देखें तो इसमें तीन ग्रुप्स में डिजीज जो है उसको आइडेंटिफाई और कैटेगराइज किया है। ग्रुप वन में वन टाइम क्यूरेटिव ट्रीटमेंट होता है, ठीक है। दूसरे में क्या होता है कि लॉन्ग टर्म ट्रीटमेंट है, लाइफ लॉन्ग ट्रीटमेंट चलता ही रहेगा। तीसरे में ऐसी है कि लाइफ लॉन्ग थेरेपी तो है लेकिन बहुत महंगी है, ठीक है। फाइनेंशियल सपोर्ट लगभग पचास लाख का ऐसे पेशेंट्स को दिया जाता है। नेक्स्ट है social protection in India. India में सोशल प्रोटेक्शन किसको कितनी मिल रही है चलो जानते हैं। तो अभी हमारे जो इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन और यूनिसेफ है, इन्होंने मिलकर एक रिपोर्ट लेकर आए हैं। रिपोर्ट का नाम है more than a billion reasons the urgent need to build universal social protection for children, ठीक है। ये सेकेंड ज्वाइंट रिपोर्ट है जो कि सोशल प्रोटेक्शन फॉर चिल्ड्रन पर आई है, ठीक है। करंट स्टेटस क्या है इंडिया में सोशल प्रोटेक्शन का, तो जो वर्ल्ड सोशल प्रोटेक्शन रिपोर्ट है जो कि I L O ने रिलीज की है दो हज़ार बीस में, उसमें बताया है कि सिर्फ चौबीस पॉइंट चार परसेंट इंडियंस ही ऐसे हैं जिनको किसी ना किसी तरीके की सोशल प्रोटेक्शन मिली हुई है, बाकी लोगों को सोशल प्रोटेक्शन मिली ही नहीं है। इंडिया सिर्फ eight point six percent G D P ही सोशल प्रोटेक्शन मेजर्स पर स्पेंड करता है और ग्लोबल लेवल पर बात करें तो बारह परसेंट तो कम से कम सोशल प्रोटेक्शन पर खर्च हो ही रहा है, लेकिन हम आठ परसेंट पर ही अटके हुए हैं। सोशल प्रोटेक्शन फ्लोर की बात करें तो क्या-क्या चीज़ें सोशल प्रोटेक्शन पे आती हैं, तो एसेंशियल हेल्थ केयर सबको मिलनी चाहिए, इनकम सिक्योरिटी हो चिल्ड्रंस के पास में, इनकम सिक्योरिटी हो वर्किंग एज पीपल के पास में और इनकम सिक्योरिटी हो ओल्डर पर्सनस के पास में। कुछ की इनिशिएटिव्स भी लिए गए हैं जिससे कि हम सोशल प्रोटेक्शन लोगों तक पहुंचा सकें।
इसके लिए सबसे पहले है social insurance. Social security coverage जो है फॉर्मल वर्कर्स के द्वारा, ठीक है, फॉर्मल वर्कर्स के लिए employees state insurance corporation and employees provident fund organisation के द्वारा लिया गया है। पेंशन स्कीम्स भी लेकर आए गए हैं और अनऑर्गेनाइज वर्कर्स के लिए मेडिकल इंश्योरेंस स्कीम्स भी लेकर आए हैं, मैटरनिटी इंश्योरेंस स्कीम्स भी लॉन्च की गई हैं और अनएम्प्लॉयमेंट इंश्योरेंस स्कीम भी हम लेकर आए हैं। सोशल असिस्टेंस भी प्रोवाइड की जाती है, जैसे कि फूड और न्यूट्रिशन प्रोग्राम्स चलाए गए हैं जिसमें कि हम फूड प्रोवाइड करते हैं लोगों के लिए। हाउसिंग फॉर ऑल में हम घर प्रोवाइड कर रहे हैं। सेल्फ एम्प्लॉयमेंट के लिए कई सारी स्कीम्स आई हैं, वेज एम्प्लॉयमेंट प्रोग्राम्स भी लेकर आए हैं, जैसे कि मनरेगा बहुत ही फेमस। सोशल वेलफेयर की बात करें तो नेशनल सोशल असिस्टेंस प्रोग्राम लेकर आए हैं जिसमें हम एल्डरली पीपल को फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड करते हैं। पीएम किसान सम्मान निधि स्कीम जो पीएम किसान है वो हम फाइनेंशियल असिस्टेंस फार्मर्स के लिए प्रोवाइड करते हैं। प्रधानमंत्री केयर्स फॉर चिल्ड्रन स्कीम जो है वो ऐसे बच्चे जिनके पेरेंट्स जो हैं उनकी डेथ हो गई कोविड में, तो उनको यहाँ पर क्या होता है, फाइनेंशियल सपोर्ट दी जाती है। अब हम चर्चा करते हैं यूनिसेफ की, क्योंकि रिपोर्ट में यूनिसेफ भी इंक्लूडेड था, वो भी ये रिपोर्ट मिलकर लेकर आया है। तो ये 1946 में इस्टेब्लिश हुआ है वर्ल्ड वॉर के बाद में, वर्ल्ड वॉर सेकेंड के बाद में। इसका हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में है, ठीक है। पहले 1953 में ये परमानेंट पार्ट बन गया यूएन का और इसके बाद में इसका नाम हो गया यूनाइटेड नेशंस चिल्ड्रन फंड, ठीक है। ये जो चिल्ड्रन राइट है उनको प्रोटेक्ट करता है, उनकी बेसिक नीड्स में को प्रोवाइड करने में हेल्प करता है, उनके फुल पोटेंशियल तक उनकी अपॉर्चुनिटीज़ जो है उसको एक्सपेंड करने में हेल्प करता है। लगभग 36 मेंबर्स इसके बोर्ड में होते हैं, तीन साल में वो इलेक्ट होते हैं, ठीक है। और ये जो है गाइड किससे होता है, convention on the rights of the children से ये गाइड होता है। अब जो है अभी इसने रिसेंटली जो रिपोर्ट पब्लिश की है उसका नाम है the state of the world's children triple threat report. कुछ और भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ हैं, उनको हम पढ़ते हैं। पहली है triple test for surrogacy. News में क्यों है? क्योंकि कर्नाटका का जो हाई कोर्ट है उसने ट्रिपल टेस्ट को इवॉल्व किया है, जिससे कि ऐसे कपल जो कोई लीगली सरोगेट नहीं कर पा रहे हैं चाइल्ड को under the provisions of surrogacy regulation act 2021, तो उनको तीन टेस्ट जो है उसको करना होगा। वो टेस्ट के बाद में अगर वो पास हो जाते हैं तो क्या होगा कि वो सरोगेसी करवा पाएंगे, ठीक है। तो सरोगेसी एक्ट जो है वो कहता है कि सिर्फ अल्ट्रुइस्टिक टिक सरोगेसी ही हो पाती है, कॉमर्शियल सरोगेसी जो है वो बैन कर दी है इंडिया में। अब ये दोनों कैसी सरोगेसी होती है? तो अल्ट्रुइस्टिक में क्या होता है, इसमें हाँ जो सरोगेसी है वो कोई रिश्तेदार, कोई फ्रेंड जो है वो सरोगेट मदर बन जाता है, जो कि सिर्फ वो भलाई करना चाह रहा है, किसी की हेल्प करना चाह रहा है, उसके रिटर्न में वो पैसे नहीं लेता। अगर कोई वीमन है वो सरोगेट मदर बन रही है और बदले में वो पैसे को डिमांड करती है, ठीक है, वो कॉमर्शियल लेवल पे ये काम करना चाह रही है, तो ये चीज़ जो है वो बैन है इंडिया में। आप किसी की हेल्प करना चाह रहे हैं तो तो सरोगेट मदर बन सकते हैं, but you can't और you can't ask for money, ठीक है। आप ये नहीं कह सकते नहीं मुझे पैसा चाहिए इसके बदले में, ठीक है।
ट्रिपल टेस्ट जो कि कर्नाटका हाई कोर्ट ने अभी सजेस्ट किया वो क्या है कि जेनेटिक टेस्ट, हस्बैंड जो है उनके लिए जेनेटिक टेस्ट देना होगा जिससे कि चाइल्ड जो है वो किसी भी डिसऑर्डर के बिना जो है बॉर्न हो सके। फिजिकल टेस्ट जो कपल देंगे जिससे कि उनकी ये बता सके कि हाँ उनकी कैपेसिटी है, वो कैपेबल है चाइल्ड को मैनेज करने के लिए। इकोनॉमी टेस्ट जिससे कि ये पता चल सके कि हाँ इनके पास पैसा है, ये बच्चे का फ्यूचर जो है वो प्रोटेक्ट कर पाएंगे, ठीक है। अब नेक्स्ट है जो हमारी न्यूज़ है वो है असेसमेंट ऑफ चाइल्ड सस्पेक्ट्स, ठीक है। चाइल्ड सस्पेक्ट्स का असेसमेंट न्यूज़ में क्यों है, क्योंकि जो national commission for protection of child rights हैं ये इन्होंने कई गाइडलाइंस को इशू किया है जिससे कि हम चाइल्ड सस्पेक्ट्स को असेस कर सकते हैं। अच्छा, अभी क्या हुआ, सुप्रीम कोर्ट का एक डायरेक्टिव थी वरुण, वरुण चंद्रा ठाकुर वर्सेस मास्टर भोलू के केस में, जिसमें गाइडलाइंस प्रोवाइड की गई थी कि जुवेनाइल जस्टिस बोर्ड जो है वो प्रिलिमिनरी असेसमेंट कर सकता है जिससे वो डिटरमाइन कर सके जो चाइल्ड है उसको माइनर ट्रीट करना है कि नहीं। क्रिमिनल कोई केस हो गया है, मान लो किसी बच्चे ने मर्डर कर दिया, तो अब मर्डर कर दिया तो ये बहुत ही बड़ा केस हो गया, राइट। तो अब उस बच्चे को हम कैसे मानेंगे, क्या उसको हम माइनर मानेंगे या फिर नहीं मानेंगे, ठीक है। तो ये चीज़ डिटरमाइन करने के लिए गाइडलाइंस प्रोवाइड की गई हैं। जब अगर कोई हीनियस क्राइम होता है तो हम तो बच्चे को माइनर माने या नहीं, इसमें ये टेस्ट किया जाएगा। तो जुवेनाइल जस्टिस एक्ट है उसमें चाइल्ड को डिफाइन किया गया है कि ऐसा इंसान जिसने कि 18 साल अभी पूरे नहीं किए तो वो चाइल्ड है। 2015 में अमेंड किया गया और कहा गया कि जो 16 से 18 साल तक के जो बच्चे हैं उनको हम अडल्ट की तरह भी ट्रीट कर सकते हैं अगर उन्होंने कोई हीनियस ऑफेंस किया है। समझ अगर उन्होंने किसी का मर्डर कर दिया, उन्होंने किसी का रेप कर दिया, उन्होंने किसी पर एसिड अटैक कर दिया, तो ऐसे कुछ हीनियस क्राइम्स हैं ना, तो इसमें अगर कोई बच्चा है जो 16 से 18 साल का है और उसने ऐसे क्राइम्स किए हैं तो उसको हम अडल्ट की तरीके से भी ट्रीट कर सकते हैं और उसको अडल्ट के जैसे ही हम पनिश भी कर पाएंगे, ठीक है। इसमें ये असेसमेंट करना होगा जिससे कि हम ये डिसाइड कर पाएंगे कि जो चाइल्ड है उसको हम अडल्ट के तरीके से ट्रीट करें या फिर माइनर की तरीके से। गाइडलाइंस की कुछ हाईलाइट्स भी हैं। जनरल प्रिंसिपल्स क्या है कि फंडामेंटल प्रिंसिपल्स को फॉलो करना होगा, ठीक है। प्रिलिमिनरी असेसमेंट करना होगा जिससे कि हम एज को डिटरमाइन करेंगे और देखेंगे कि फिजिकल कैपेसिटी कितनी है चाइल्ड की, मेंटल कैपेसिटी कितनी है, कौन से सर्कमस्टांसेस में उसने ये कदम उठाया है और इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या रहेंगे, ठीक है। रोल क्या होता है तो सोनली रेस्पॉन्सिबल है असेसमेंट करने के लिए, जो जुवेनाइल जस्टिस बोर्ड है वही ये असेसमेंट करेगा कि जो बच्चा है उसको हम बच्चा माने कि बड़ा माने, ठीक है। कंप्लीशन ऑफ प्रिलिमिनरी असेसमेंट जो है वो 3 महीने के अंदर ही हमको कर देना है। रिजिलेंट सिस्टम बनाना है जिससे डेटा कलेक्शन जो है वो काफ़ी अच्छा हो जाए। इंडिया में बात करें तो डिजिटल हेल्थ प्लेटफॉर्म जो है टेको प्लस, ठीक है, और इलेक्ट्रॉनिक वैक्सीन इंटेलिजेंसी नेटवर्क है वो वैक्सीनेशन कवरेज को बढ़ा दिया गया है जिससे कि डेटा एंट्री बहुत ही ज़्यादा इफिशियंट हो पाई है।
प्रिंसिपल कुछ फंडामेंटल प्रिंसिपल्स क्या है जो जुवेनाइल जस्टिस एक्ट के अंडर है? तो principle of presumption of innocence, हम मानते हैं कि जो अठारह साल से कम का बच्चा है वो इनोसेंट है, हम ऐसा मानकर चलते हैं। बेस्ट इंटरेस्ट में उसका डेवलपमेंट हो सके, ठीक है। फिर नॉन स्टिग्माइजिंग सीमेंट्स, ठीक है, कि हम एडवर्सियल वर्ड्स यूज़ नहीं करेंगे प्रोसेस में। फिर है नेचुरल जस्टिस, ठीक है, जिससे कि प्रोसीजरल स्टैंडर्ड्स को हम एडर कर पाएँ। पार्टिसिपेशन, उनके पास में राइट टू हर्ड है, चाइल्ड के इंटरेस्ट में हम सारे प्रोसेसेस में पार्टिसिपेट कर पाएंगे। सेफ्टी, ठीक है, चाइल्ड जो है वो सेफ रहे, ये हमें इंश्योर करना है। राइट टू प्राइवेसी, चाइल्ड जो है उसकी कॉन्फिडेंशियलिटी को बनाए रखना भी ज़रूरी है। फिर न्यू इंडिया लिटरेसी प्रोग्राम, अब ये न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि फर्स्ट जो हमारा new F L N A T है जो, वो उसके अंडर नव भारत साक्षरता कार्यक्रम के अंडर ये पहला जो टेस्ट है वो हुआ है दस स्टेट्स और यूटीज़ में, जिसमें हम basic reading, writing, numeracy skill जो है न्यू लिटरेट न्यू लिटरेट्स की उसको जांच रहे हैं। न्यू लिटरेट्स जो है पंद्रह साल या फिर उससे ज़्यादा की अब उनकी एज है, तो उन्होंने पार्टिसिपेट किया इस इवेंट में, जिससे कि हम उनको लिटरेट्स ऑन क्वालिफाई, अगर वो क्वालिफाई होते तो हम उनको लिटरेट्स के तरीके से डिक्लेयर कर सकते हैं। अब ये इस जो प्रोग्राम है ये सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है जो कि दो हज़ार बाईस से सत्ताईस तक इम्प्लीमेंट होगी। स्कीम जो है ये नेशनल education पॉलिसी को फॉलो कर रही है। इसमें टारगेट्स, ये किसको टारगेट करती है, तो जो लोग पंद्रह साल से बड़े हैं और अभी वो पढ़े लिखे नहीं हैं, अनपढ़ हैं, ठीक है, तो उनको क्या किया जाएगा, उन पर फोकस किया जाएगा। फीमेल्स और एजुकेशनल बैकवर्ड स्टेट्स में ज़्यादा फोकस किया जाएगा। फाइव कंपोनेंट्स हैं, F L N critical life skills, basic education, vocational skills and continuing education, ठीक है, इंप्लीमेंट किया जाएगा वॉलंटियर टीचर्स और स्टूडेंट्स के द्वारा। न्यू लिटरेट्स कौन से होते हैं, वो एडल्ट या फिर एडोलसेंट जो कि अपनी जो एजुकेशनल अपॉर्चुनिटी जो उनको उस टाइम पर अवेलेबल थी उसका वो यूज़ नहीं कर पाए और उसके बाद में बाद में उन्होंने लिटरेसी को एक्वायर किया है फॉर्मल या फिर नॉन फॉर्मल अप्रोचेस से। जैसे हम जानते हैं ना, हमने देखा है कई बार ऐसा होता है कि कोई आ, कोई बहुत बूढ़ा इंसान है, ठीक है, जो अपने अपना जब वो बचपन था तब वो स्कूल नहीं जा पाया, लेकिन उसको अभी शौक है और उसने अब क्या किया है, पढ़ना लिखना सीख लिया है। भले स्कूल नहीं गया लेकिन हाँ उसको पढ़ना लिखना आता है, ठीक है, रोज़ डेली वो बैठकर अखबार पढ़ रहा है क्योंकि उसे पढ़ना लिखना आता है। तो अब उसके पास कोई डिग्री तो नहीं है बट हाँ वो उसे पढ़ना लिखना आता है, तो उसको हम बोल सकते हैं न्यू लिटरेट। कभी स्कूल नहीं गया लेकिन हाँ पढ़ना लिखना उसको आता है। फिर है संगठन से समृद्धि कैंपेन। अब ये न्यूज़ में क्यों है, क्योंकि जो मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट है उसने संगठन से समृद्धि कैंपेन को लॉन्च किया है, ठीक है। अब ये कैंपेन का एम है कि हम जो डिसएडवांटेज रूरल कम्युनिटीज़ हैं उन जो कि अनअवेयर हैं, बेनिफिट्स जो दीनदयाल अंत्योदय योजना के बेनिफिट्स हैं उनसे वो अनअवेयर हैं, तो उनको हम अवेयर करेंगे, ठीक है। ये हर स्टेट में ऑर्गेनाइज की जाएंगी। एक्सपेक्टेशन ये होगा कि लगभग एक लाख सेल्फ हेल्प ग्रुप हम बना सकें।
World Bank programme for India's health sector. Government of India और जो वर्ल्ड बैंक है उन्होंने दो कॉम्प्लीमेंट्री लोन्स को साइन किया है 500 मिलियन डॉलर के, ठीक है, जिसमें हम क्या करेंगे, public health system for pandemic preparedness programmes के लिए हम फंडिंग करेंगे और enhanced health service delivery programme भी चलाएंगे। अब जो है पहला वाला जो हमारा है, इसमें हम क्या करेंगे कि हम इंडिया के सर्विलेंस सिस्टम को और ज़्यादा तैयार करेंगे कि वो डिटेक्ट कर सकते हैं, एपिडेमिक्स को रिपोर्ट कर पाएंगे। इंडिया की कैपेसिटी को और ज़्यादा इन्हांस करेंगे कि पैथोजेंस को डिटेक्ट कर पाएँ और इंस्टीट्यूशनल कैपेसिटी को हम बिल्ड कर पाएंगे। जो सेकंड वाला है उसके उससे हम सर्विस डिलीवरी को स्ट्रेंथन करेंगे, क्वालिटी ऑफ केयर को इम्प्रूव करेंगे और हेल्थ सेक्टर जो गवर्नेंस है उसको ट्रांसफॉर्म कर देंगे, अकाउंटेबल बनाएंगे। अब इनसे क्या होगा, फाइनेंसिंग जो होगी एक बिलियन डॉलर की, तो वर्ल्ड बैंक जो है सपोर्ट करेगा प्रधानमंत्री Ayushman Bharat health infrastructure mission को, ठीक है। ये सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है और इसमें कुछ सेंट्रल सेंट्रल सेक्टर कंपोनेंट्स भी हैं जो कि आत्मनिर्भर भारत पैकेज को इम्प्लीमेंट कर रहा है हेल्थ सेक्टर में। ऑब्जेक्टिव ये है कि जो हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर में जहाँ जहाँ कमियां हैं उनको हम पूरी कर सकें। नेक्स्ट है स्वच्छोत्सव 2023, इसको लॉन्च किया है Union Ministry of Housing and Urban Affairs ने इंटरनेशनल जीरो वेस्ट डे 2023 में, ठीक है। अब ये क्या है, तो ये जो हमारा इंटरनेशनल जीरो वेस्ट डे है जो पहली बार जो सेलिब्रेट किया गया है वो यूनेप और यूएन ह्यूमन सेटलमेंट्स प्रोग्राम के द्वारा ये फैसिलिटेट हो पाया है। स्वच्छोत्सव कैंपेन जो है इसका एम है कि पार्टिसिपेशन हम बढ़ाएं और लीडरशिप जो है वीमन की उसको बढ़ाएं, जिससे कि गार्बेज फ्री सिटीज़ को बना सकें। एक हज़ार सिटीज़ का टारगेट है कि हम three star garbage free cities बनाएंगे अक्टूबर 2024 तक, ठीक है। Garbage free city star rating protocol को 2018 में लॉन्च किया गया था under the Swachh Bharat mission urban 2.0, ठीक है। अब इसके अचीवमेंट की बात करें तो अर्बन इंडिया जो है वो ओपन डेफिकेशन फ्री बन चुकी है। 4715 अर्बन लोकल बॉडीज जो है कम्प्लीटली ओपन डेफिकेशन फ्री बन चुकी हैं। 3547 urban local bodies open defecation free plus बन चुकी हैं और 1191 urban local bodies ODF plus plus बन चुकी हैं। वेस्ट प्रोसेसिंग जो इंडिया है, इंडिया में वो फोर टाइम्स बढ़ गया है, ठीक है। जितना पहले सत्तर परसेंट, दो हज़ार चौदह में सत्तर परसेंट ही वेस्ट प्रो, प्रोसेस हो पाता था, पचहत्तर परसेंट प्रोसेस हो पाया है। स्वच्छ भारत मिशन की बात करें जो टू पॉइंट ओ है अर्बन, तो ये सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है, ministry of home affair, ministry of housing and urban affairs इसको इम्प्लीमेंट करती है और सारी सिटीज़ को ये गार्बेज फ्री बनाने के लिए काम कर रही है। स्टार रेटिंग प्रोसेस क्या है, तो डिक्लेरेशन बाय सिटी, ठीक है, पहले डिक्लेयर करेगा, फिर उसकी डिक्लेरेशन होगा स्टेट के द्वारा, थर्ड पार्टी असेसमेंट किया जाएगा और फिर जो मिनिस्ट्री है वो सर्टिफिकेशन यहाँ पर प्रोवाइड करती हुई नजर आएगी। Women icons leading Swachhata awards 2023, तो फर्स्ट एडिशन जो है इन अवार्ड्स का वो अनाउंस किया है ministry of housing and urban affairs ने। इनका एम है कि हम रिकॉग्नाइज करेंगे ऐसे इनिशिएटिव्स को जो कि अर्बन सैनिटेशन और वेस्ट मैनेजमेंट में वीमन ने करे हैं, ठीक है।
और फिर है स्वच्छ सुजल शक्ति सम्मान 2023, तो छत्तीस वीमन जो हैं उनको ये अवार्ड मिला है, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने दिया है। इसको ऑर्गेनाइज किया है मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति ने। जो भी उन्होंने काम किया है ग्रास रूट लेवल पर, जिससे कि स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण को इम्प्लीमेंट कर सकें, जल जीवन मिशन और जल शक्ति अभियान के इम्प्लीमेंटेशन में बहुत अच्छा है, अगर उन्होंने काम करके दिखाया है तो उनको ये अवार्ड मिला है। फिर हम marketing and logistics development for promotion of tribal products from north eastern region, ministry of tribal affairs ने ये लॉन्च की है स्कीम, जो कि सेंट्रल सेक्टर स्कीम है, जिसमें शेड्यूल्ड ट्राइब जो है नॉर्थ ईस्टर्न रीजन के उनको बेनिफिट मिलेगा। इसमें क्या है, ट्राइबल क्राफ्ट्समैन है उनको हेल्प की जाएगी through backward and forward linkages, ठीक है, इंक्यूबेशन सपोर्ट मिलेगा, एग्रीगेशन स्किल डेवलपमेंट उनका होगा, मार्केटिंग प्रोवाइड की जाएगी, ट्रांसपोर्टेशन होगा। पार्टनर्स कौन कौन है इसमें, तो north eastern handicraft and handlooms development corporation, India post और जो आपका north eastern state government departments है वो सब इसमें पार्टनर्स हैं। बेनिफिट क्या है कि लाइवलीहुड इंप्रूव होगी, अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगी, ठीक है, प्रोक्योरमेंट में इफिशियंसी रहेगी, लॉजिस्टिक मार्केट्स में भी हेल्प मिलेगी। नेक्स्ट है मिड डे मील पल्सेस, ठीक है। अभी क्या हुआ है कि मिनिस्ट्री ऑफ education ने स्टेट से गुजारिश की है कि पल्सेस को प्रोक्योर किया जाए। प्राइम मिनिस्टर के ओवर आर्किंग स्कीम जो है पीएम पोषण, उसके लिए नाफेड से क्या किया जाए, पल्सेस को प्रोक्योर किया जाए। हमारी जो सरकार है वो बफर स्टॉक को मेंटेन करती है पल्सेस का थ्रू नाफेड, ठीक है। अब सेंटर ने कहा है इससे क्या होगा, इकोनॉमी ऑफ स्केल भी बढ़ेगी और हमें सस्ते में क्या होगा, अच्छी दालें मिल जाएंगी जो कि हम यूज़ कर पाएंगे, अपने स्टूडेंट्स को प्रोवाइड कर पाएंगे। पहले क्या है, डिटेल गाइडलाइंस जो है इशू की गई थी कि कैसे हमें पल्सेस को नाफेड से खरीदना है, ठीक है। जो डिटेल्ड गाइडलाइंस से पहले इशू की गई थी उसमें सारी बातें की गई थी, बट ये नहीं बताया गया था कि दालें जो है वो हम नाफेड से कैसे खरीदेंगे, इस पर वो शांत था। तो इसीलिए बात की गई है कि दालें जो है वो नाफेड से खरीदी जाएँ। पैक के पैक्ड दाल और सॉल्ट और स्पाइसेस कॉन्डिमेंट्स ऑयल जो है वो एगमार्क क्वालिटी के ही होने चाहिए, खुली भी दाल नहीं खरीदी जाएगी, ठीक है। 2019 के रूल्स के मुताबिक स्टेट और यूटी जो है वो दालों को लोकल टेस्ट के मुताबिक मिड डे मील के लिए भी खरीद सकती हैं, बट वो पैक्ड होनी चाहिए, उनमें एगमार्क लगा होना चाहिए। पीएम पोषण की बात करें तो ये सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है, national scheme for mid day meal इसको पहले बोलते थे, मिड डे मील स्कीम भी पहले बोलते थे, अब ये पीएम पोषण बन चुकी है। ये 1995 में लॉन्च हुई थी, जिसमें हम जो बच्चे हैं वो स्कूल आएँ, पढ़ाई करें, उनका एडमिशन ज़्यादा से ज़्यादा हो, ये भी बढ़ाना चाहते थे और उनका न्यूट्रिशन को भी इम्प्रूव करना चाहते थे। इसमें वन हॉट कुक्ड मील मिलती है सरकारी स्कूलों में। फिर है जिज्ञासा, ठीक है, तो अभी C S I R I I P जो है हमारा, उसने जिज्ञासा प्रोग्राम को लॉन्च किया है, जो कि one week one lab campaign को पार्ट है। जिज्ञासा प्रोग्राम क्या है स्टूडेंट, साइंटिस्ट कनेक्ट प्रोग्राम है सी एस आई आर का, ठीक है। ये साइंटिफिक सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को निभाना चाहते हैं। ये मॉरल और एथिकल ऑब्लिगेशन दिखा रहा है साइंटिफिक कम्युनिटी का कि वो बेनिफिट जो है वो अपने स्टूडेंट सोसाइटी तक पहुँचा सके। 2017 में सी एस आई आर ने एक एम ओ यू भी साइन किया था के वी एस से, जो केंद्रीय विद्यालय होते हैं, जिज्ञासा पर, ठीक है, जिससे कि जो स्कूल चिल्ड्रन है उनको हम साइंस के लिए और ज़्यादा जागरूक कर पाएँ।
कुछ इंपॉर्टेंट रिपोर्ट्स भी हैं जो कि न्यूज़ में रही, जिसमें पहली है स्टेट ऑफ वर्ल्ड पॉपुलेशन 2023 की रिपोर्ट रिलीज़ किया है इसको यूनाइटेड नेशंस पॉपुलेशन फंड ने, ठीक है। अब इसमें कहा है कि इंडिया जो है मोस्ट पॉपुलस कंट्री बन गई है पूरी दुनिया भर की। चाइना को हमने पीछे कर दिया है और हम सबसे ज़्यादा पॉपुलस कंट्री बन गए हैं। 68% जो पॉपुलेशन है वो 15 से 64 ईयर के बीच की है। ये हमारे लिए काफ़ी अच्छी बात है। तो इंडिया जो है वो one of the youngest country world में बन गई है। Life expectancy at birth 71 years men's के लिए हो गए हैं और 74 वीमेन के लिए हो गए हैं। टोटल फर्टिलिटी रेट अब 2.0 पे पहुंच गया है। सेंट्रल और सदर्न एशिया जो है वो मोस्ट पॉपुलस रीजन बन जाएगा 2037 तक, ऐसा भी माना जा रहा है। वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट 2023 जो इसको रिलीज़ किया है वर्ल्ड बैंक ने, रिपोर्ट का टाइटल है माइग्रेंट्स, रिफ्यूजीज एंड सोसाइटीज़। इसमें एक इंटीग्रेटेड फ्रेमवर्क लाने की बात की जा रही है जिससे कि डेवलपमेंट को मैक्सिमाइज कर सकें। क्रॉस बॉर्डर मूवमेंट जो हो रहे हैं डेस्टिनेशन और ओरिजिन कंट्रीज़ में, इसमें हम डेवलपमेंट के इम्पैक्ट को मैक्सिमाइज करने की बात कर रहे हैं। इन्होंने माइग्रेंट्स को चार कैटेगरी में डिवाइड किया है। रेफ्यूजीज विद स्किल्स जो डिमांड में है, economic migrants with skills that match with demand, distress migrants and refugees. Next है वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2023, इसको रिलीज़ किया है UN sustainable development solutions network ने। ये इवैल्यूएट करता है कि छः की वेरिएबल्स पे कितने लोग कितनी खुश हैं, तो उनकी खुशियों को नापता है ये, ठीक है। रिपोर्ट जो है ये आइडेंटिफाई करती है की डिटरमेंट की वेल बीइंग के लिए क्या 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 ज़रूरी है। रैंकिंग जो है वो तीन साल के एवरेज पर ये बेस्ड होती है। तो छः कौन कौन से इंडिकेटर्स हैं? हेल्दी लाइफ एक्सपेक्टेंसी होनी चाहिए, जीडीपी पर कैपिटा को देखते हैं, सोशल सपोर्ट देखते हैं, लो करप्शन देखते हैं, जनरसिटी इन अ कम्युनिटी देखते हैं, freedom to make key decisions, life की डिसीजंस भी ये देखते हैं। टॉप किसने किया है? तो तीन कंट्रीज ने टॉप किया, Finland, Denmark and Iceland. Afghanistan, Lebanon, Sierra Leone जो है ये सबसे ज़्यादा बॉटम पर पहुंच गए हैं। इंडिया की रैंकिंग वन ट्वेंटी सिक्स हो गई है आउट ऑफ 137, ठीक है। भूटान को तो इसमें लिस्ट ही नहीं किया गया। तो UN sustainable development solutions network जो ये रिपोर्ट लेकर आता है वो क्या है? वो दो हज़ार सत-, दो हज़ार बारह में लॉन्च हुआ था under the UN, UN secretary general, ठीक है। ये ग्लोबल साइंटिफिक और टेक्नोलॉजिकल एक्सपर्टीज़ का यूज़ करता है, जिसमें कि ये देखता है कि एसडीजी गोल्स को ही देखता है, पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट जो है ये फॉलो हो रहा है या नहीं हो रहा है, उसके लिए भी ये सोल्यूशंस को प्रमोट करता है। नेक्स्ट है वीमन बिजनेस एंड लॉ 2023 रिपोर्ट, इसको रिलीज़ किया वर्ल्ड बैंक ने। ये मेजर करता है कि वो लॉज जिसकी वजह से वीमन इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज़ अफेक्ट हुई हैं 190 इकोनॉमीज़ में। बहुत सारे इंडिकेटर्स का यूज़ करता है ये, जैसे कि mobility, work place, pay, marriage, parenthood, entrepreneurship and many more. इसमें जो की फाइंडिंग क्या है, इसमें बताया गया है कि ग्लोबली वीमन जो है 77% लीगल राइट ही इंजॉय करती हैं। मैन अगर 100% लीगल राइट को एंजॉय कर रहे हैं तो वीमन जो है वो 77% ही, अ, उन राइट्स का एंजॉय कर पा रही हैं। करंट पेस पे अगर बात करें तो 50 साल और लग जाएंगे लीगल जेंडर इक्वालिटी तक आने में।
Women and man in India 2022 ये रिपोर्ट जो है मॉस्पी ने रिलीज़ की है। ये एनुअल स्टैटिस्टिकल कंपाइलेशन है जेंडर रिलेटेड इंडिकेटर्स की। सेक्स रेशियो की बात करें तो 2021 में 945 था और दो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि 2036 में 952 हो जाएगा। लाइफ एक्सपेक्टेंसी जो है 68.4 और 71.1 हो गई है मेल और फीमेल रेस्पेक्टिवली के लिए। आईएमआर की बात करें तो 28 मेल और 28 फीमेल हो गए हैं 2020 में। ये होता है one thousand student one thousand children पे कितने बच्चों की डेथ हुई है, ये होता है आईएमआर, ठीक है। और लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट की बात करें तो 41.3 परसेंट जो है पहुंचा है। Status of women in agri food systems report इसको रिलीज़ किया है हमारे फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन ने। वीमन का जो रोल है वो मार्जिनलाइज्ड होता हुआ नजर आ रहा है, वर्किंग कंडीशन और ज़्यादा वर्स होती हुई नज़र आ रही है। वीमन जो है वो लेस सिक्योर टेन्योर है उनका, लैंड के ऊपर उनको क्रेडिट अच्छे से नहीं मिलता, ट्रेनिंग भी अच्छे से नहीं मिलती है, बिना टेक्नोलॉजी के वो काम उनको करना पड़ते हैं। फिर है state of the world's children 2023 report, ठीक है, इसको यूनिसेफ ने रिलीज़ किया है, जिसमें रिपोर्ट ने एक एजेंडा प्रेजेंट किया है कि चाइल्डहुड वैक्सीनेशन को हमें सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी देनी चाहिए। ये ग्लोबल स्ट्रैटेजीज पर बिल्ट है, ठीक है, और ये कहता है कि वैक्सीनेट करना है हर चिल्ड्रन को हर जगह, ठीक है। और eight ninety eight percent population India में ऐसी है जो कि वैक्सीन्स को परसीव करती है कि हाँ वो चिल्ड्रन के लिए इंपॉर्टेंट है, वैक्सीन बहुत इंपॉर्टेंट है, ऐसा 98 परसेंट हमारे यहाँ की पॉपुलेशन मानती है। जीरो डोज को आइडेंटिफाई करती है, ठीक है। इंडिया टॉप ट्वेंटी कंट्रीज़ में थी जिसमें जीरो डोज चिल्ड्रन बहुत ज़्यादा मिले थे, मतलब कि जीरो डोज चिल्ड्रन ऐसे होते हैं जिनको अभी तक वैक्सीनेशन मिली नहीं है। नेक्स्ट है ट्रिपल थ्रेट रिपोर्ट, इसको रिलीज़ किया है यूनिसेफ ने। ये ट्रिपल बर्डन जो है वाटर का, सैनिटेशन का और हाइजीन रिलेटेड थ्रेट्स का, उसको एग्जामाइन करती है। वॉश के इलेक्टेड टर्म है जिसमें हम safe drinking water, sanitation facilities और बेसिक लेवल ऑफ हाइजीन की बात करते हैं। ट्रिपल थ्रेट को हम डिफाइन कर सकते हैं कि लग कि पचास परसेंट से भी कम एक्सेस मिल रहा है बेसिक वाटर का। टॉप ट्वेंटी कंट्रीज जिसमें हाईएस्ट बर्डन है डेथ्स का, उसमें क्या है कि वॉश ही नहीं है अच्छा, ठीक है। टॉप ट्वेंटी फाइव परसेंट कंट्रीज जो कि हाईएस्ट रिस्क जो है क्लाइमेट और इन्वायरमेंटल हजार्ड का फेस कर रही हैं, वो उन्हीं कंट्री में है जहाँ पर हाइजीन और जो वॉश वॉश जो है ये अच्छे से प्रोवाइडेड नहीं है। इसे बताया गया है कि 600 मिलियन चिल्ड्रन ऐसे हैं जिनको अभी क्या है कि सेफली वो ड्रिंकिंग वाटर नहीं उनको प्रोवाइडेड है, उनको सैनिटेशन प्रोवाइडेड नहीं है और हाइजीन सर्विसेज उनको अच्छे से प्रोवाइडेड नहीं हो रही हैं। 2023 ग्लोबल फूड पॉलिसी रिपोर्ट की बात करें तो इसको इफ्री ने रिलीज़ किया है। इसमें फूड इनसिक्योरिटी बढ़ गई है ऐसा बताया गया है, जिसकी वजह से बहुत सारे क्राइसिस आ सकते हैं और बहुत सारे क्राइसिस की वजह से फिर से फूड इनसिक्योरिटी हो जाएगी, ये बताया जा रहा है। नेक्स्ट है nutrition crisis in adolescent girls and women, तो ये रिपोर्ट यूनिसेफ ने रिलीज़ की है, ठीक है। इसमें बताया गया है कि जो वीमन है और जो एडोलसेंट गर्ल्स हैं उसमें उन्हों उनमें न्यूट्रिशन की बहुत कमी हो रही है, उसमें न्यूट्रिशन की कमी है ऐसा बाहर निकल के आई है, ये चर्चा हुई है, ये आउटकम निकल के आया है। तो इस स्टेटस क्या है कि 16.3 परसेंट पॉपुलेशन जो है अंडर नरिश्ड है। 2022 के ग्लोबल हंगर इंडेक्स जो है उसमें हमारी रैंकिंग 107 आई है। 33 परसेंट चिल्ड्रन जो है वो अंडर वेट हैं और 67 परसेंट एनीमिक हैं। अफ्रीका जो है उसमें 68 परसेंट एडोलसेंट गर्ल्स और वीमेंस जो है वो अंडर वेट हैं और 60 परसेंट तो अनीमिया से ग्रसित है। कोई भी रीजन ऐसा नहीं है जो कि जो 2030 के ग्लोबल टारगेट्स हैं अनीमिया को रिड्यूस करने में उसको, उस पर खरा उतर पाया हो, टारगेट्स अचीव नहीं हो पा रहे हैं। ग्लोबल education मॉनिटरिंग रिपोर्ट की बात करें तो इसको यूनेस्को ने रिलीज़ किया है। इसमें बताया गया कि सिर्फ 17 परसेंट कंट्रीज़ ही ऐसी हैं जो कि सेक्सुअल ओरिएंटेशन, जनरल आइडेंटिटी और जनरल एक्सप्रेशन इशूज़ को कवर करती हैं, ठीक है। अब यहाँ पर कॉम्प्रिहेंसिव सेक्सुअली education एक करिकुलम बेस्ड प्रोसेस होती है जिसमें हम टीच करते हैं और लर्न करते हैं about cognitive, emotional, physical, social aspects of sexuality. Only 20 percent countries ही ऐसी हैं जिसमें लॉज हैं और 39 परसेंट कंट्रीज़ ही ऐसी हैं जिसमें नेशनल पॉलिसी है जो कि सेक्सुअलिटी education को एड्रेस करती हुई नज़र आती है। अब कुछ टर्म्स जो कि न्यूज़ में रहे, पहला है डिजिटल नोमैड। पर्सन जो कि कहीं दूर काम कर रहा है, ट्रैवल करता है लेजर के लिए, ठीक है, कोई फिक्स्ड परमानेंट जिसका एड्रेस नहीं है उसको हम डिजिटल नोमैड बोलते हैं, ठीक है, जो कि दूर दराज काम कर रहा है, ट्रैवल भी कर रहा है, काम भी कर रहा है, अपना जो इंजॉयमेंट है वो भी कर रहा है, जिसका कोई फिक्स परमानेंट एड्रेस नहीं है उसको हम डिजिटल नोमैड बोलेंगे। पिंक वॉशिंग क्या है? पिंक वॉशिंग है कि सिविल लिबर्टी जो है L G B T Q plus communities के लिए उसको हम प्रमोट करने के लिए पिंक वॉशिंग बोलते हैं, ठीक है। क्वेर वेटिंग क्या है? एक एक्ट है जिसमें हम ल्योर करते हैं क्यूर या फिर L G B T fans को, फैंस को, ठीक है, जिसमें हम होमोइरोटिक इमेजेस दिखाते हैं, थीम्स दिखाते हैं, ठीक है। फिर रेज फार्मिंग या फिर रेज बेटिंग क्या है? तो मैनिपुलेटिव टैक्टिक है जिसमें हम एलिसिट, इलिसिट आउटरेज करते हैं, ठीक है। गोल ये होता है कि इंटरनेट ट्रैफिक को इंक्रीज कर सकें, ठीक है, एक ग्रुप को हम एक्सपोज कर सकते हैं, इसमें करते हैं। और इसी के साथ में हमारा जो SOCIAL ISSUES का टॉपिक था वो कंप्लीट हो गया है। अब हमारा बचा है कल्चर। अब हम देखते हैं अपने कल्चर को कि कल्चर से रिलेटेड क्या-क्या न्यूज़ रही है और इसके बाद में हमारा जो ये अपडेटेड मटेरियल का सेकंड पार्ट है वो कंप्लीट हो जाएगा आज ही। तो कल्चर में सबसे पहले हमें पढ़ना है वाइकोम सत्याग्रह के बारे में। अब ये न्यूज़ में क्यों है, ये तो बहुत पहले की घटना है, आज क्यों पढ़ रहे हैं हम इसको? क्योंकि 2024 की जो हमारा आने वाली साल है इसमें वाइकोम सत्याग्रह के लिए पूरे 100 साल हो जाएँगे, इसीलिए इसकी जो, अ, 100 साल का जो हमारा सेलिब्रेशन है वो केरला और तमिलनाडु में अभी से शुरू हो गया है। वाइकोम अवार्ड की बात करें तो वाइकोम अवार्ड जो है वो प्रेजेंट होगा कब? ई वी रमन स्वामी, राम स्वामी की बर्थ एनिवर्सरी जो है 17 सितंबर 2023 को, तो उस दिन वाइकोम अवार्ड को प्रेजेंट किया जाएगा। जो रिसिपिएंट हैं इस अवार्ड के वो कौन है? जो लोगों के ऑपरेस्ड Welfare of the oppress, जो लोग जिनको दबाया गया है, जिनका ऑप्रेस ऑप्रेस किया गया है, उनके वेलफेयर के लिए जो लोग कुछ काम कर रहे हैं, उनके लिए फाइट कर रहे हैं, उनको ये अवार्ड दिया जाएगा। वाइकोम सत्याग्रह मेमोरियल म्यूजियम को भी इनॉग्रेट किया जाएगा। इनॉग्रेट कर चुके हैं केरला गवर्नमेंट 2020 में, वाइकोम में ही ये म्यूजियम बना हुआ है। अभी मूवमेंट क्या है, इसके बैकग्राउंड की बात समझते हैं। तो कास्ट डिस्क्रिमिनेशन हो रहा था, जो लोग थे ऐसे लोग जिनको काफ़ी दबाया जा रहा था, ठीक है, जैसे इजावास, ठीक है, जिनको रोड पर, चार रोड पर चलने की भी, वॉक करने की भी आज़ादी नहीं थी, जो कि वाइकोम महादेव टेम्पल के चार के चारों ओर जो रोड थे उस पर इजावास को चलने की आज़ादी नहीं थी, वो उस पर वॉक नहीं कर सकते थे। तो ऐसे लोग जो हैं उनका उन, उनके साथ डिस्क्रिमिनेशन हो रहा था, ठीक है, ये बैकग्राउंड है, तो ऐसा उनके साथ हो रहा था, इसकी वजह से ये क्या हुआ, ये मूवमेंट हुआ है। फिर लीडर्स कौन थे, टी के माधवन, के पी केशव मेनन, ठीक है, जो कि उस टाइम पर केरल प्रदेश कांग्रेस कमेटी के सेक्रेटरी थे, और कांग्रेस लीडर एजुकेशनिस्ट थे के केलप्पन, इन्होंने क्या किया था, ये सत्याग्रह चलाया है। अब जो हमारी कांग्रेस का सेशन हुआ था 1923 में, तो टी के माधवन की के बेहेस्ट पर जो है काकीनाडा सेशन हुआ था इंडियन नेशनल कांग्रेस का, तो यहाँ पर एक रिजोल्यूशन अडॉप्ट किया गया कि हम एंटी टचेबिलिटी को की इशू मानेंगे। उसके बाद में कांग्रेस अनटचेबिलिटी कमेटी भी बनी थी, जनवरी 1924 में ये मूवमेंट शुरू हो गया। आप सत्याग्रह की कुछ इवेंट्स को भी जानते हैं, सत्याग्रह कैसे स्टार्ट हुआ, तो सत्याग्रही जो थे वो रैली निकालने लगे, ठीक है, ऐसे पब्लिक रोड जिस पर इजाबाज को चलना मना था वो उन पर चलने लगे, ठीक है। फिर क्या हुआ, जॉर्ज जोसेफ का रोल अगर हम देखें तो उन्होंने क्या किया, एजिटेशन को लीड किया था। उन्होंने पेरियार ई बी रामस्वामी लिखा है, ये तमिलनाडु प्रदेश कांग्रेस कमेटी प्रेसिडेंट भी थे, जिन्होंने कैंपेन को लीड किया था। महात्मा गांधी आए, फिर क्या हुआ, 1925 में महात्मा गांधी आए थे वाइकोम में, वो मिले क्वीन सेतु लक्ष्मी बाई से, महारानी रीजेंट जो थी उस टाइम पर त्रावणकोर की। उनकी मीटिंग की वजह से रॉयल प्रोक्लेमेशन एक आया निकलकर, जिसमें बताया कि जितने पब्लिक रोड्स हैं वाइकोम महादेव महादेव टेम्पल के, वो सारी कास्ट के लिए खोले जाएंगे। अब उस पर, उन रोड्स पर कोई भी चल सकता है, किसी भी कास्ट का पर्सन उस पर चल सकता है। मूवमेंट अंडर पेरियार, पेरियार के अंडर में क्या हुआ, महात्मा गांधी की गाइडेंस में और सी राजगोपालाचारी जी के गाइडेंस में पेरियार जो थे उस टाइम पर मूवमेंट को उन्होंने लीड किया, और जब तक ये मूवमेंट ख़त्म नहीं हुआ तब तक वही लीड करते रहे। उन्होंने वॉलंटियर्स को मोबिलाइज़ किया, पब्लिक सपोर्ट जो है उसको गैदर किया। आठ मेंबर के डेलीगेशन के भी वो पार्ट बने, जो कि दीवान जो त्रावणकोर के थे उनसे वो जाकर मीटिंग करी थी। उन्होंने मीटिंग्स की थी महात्मा गांधी के साथ में, श्री नारायण गुरु के साथ में, स्वामी श्रद्धानंदा के साथ में और राजगोपाल जी, गोपालाचारी जी के साथ में उन्होंने कई सारी मीटिंग की थी। अब मूवमेंट होता है तो क्या होता है, कुछ आउटकम आता है, तो यहाँ पर आउटकम आया, कॉम्प्रोमाइज सोल्यूशन निकल कर आया। वाइकोम सत्याग्रह को ऑफिशियली विड्रॉ कर लिया गया जब गांधी जी और जो डब्ल्यू एच पिट हैं उनके बीच में कंसल्टेशन हुए थे। फिर उसके बाद में इसको विड्रॉ कर लिया गया। कॉम्प्रोमाइज़ हुआ, इसमें कहा गया जितने प्रिजनर्स और प्रिजनर्स हैं उनको रिलीज़ किया जाएगा, ग्रांट ऑफ एक्सेस दिया जाएगा तीन रोड पे, चार रोड है लेकिन एक पर चलो नहीं चला जाएगा, लेकिन तीन पर सारे लोग चल सकते हैं। महात्मा गांधी और पेरियार के बीच में फिर रिफ्ट भी पड़ गई। जब गांधी जी ने देखा कि हिंदू रिफॉर्मिस्ट मूवमेंट, गांधी जी को गांधी जी ने इसको हिंदू रिफॉर्मिस्ट मूवमेंट देखा, पेरियार ने कहा कि ये कास्ट बेस्ड एट्रोसिटीज़ के बीच में फाइट है, तो इस वजह से उनके बीच में रिफ्ट पड़ गई, जो है मन मुटाव आ गए थे। टेम्पल एंट्री प्रोक्लेमेशन जो साइन की गई थी महाराजा ऑफ त्रावणकोर के साथ, त्रावणकोर ने इसको साइन किया था, जिसमें एज ओल्ड जो बैन था कि आप जो है मार्जिनलाइज कास्ट है वो टेम्पल में नहीं जा सकते त्रावणकोर के, वो हट गया था। अब हम देखते हैं कि जो पेरियार ई वी रामस्वामी जी थे ये कौन थे। तो ये नाइन, ये 1879 में बॉर्न हुए थे। ये रैशनलिस्ट थे, द्रविडियन सोशल रिफॉर्मर थे ट्वेंटी सेंचुरी के। ये इन्होंने वाइकोम सत्याग्रह में फोरफ्रंट पे ये रहते थे, ठीक है। उसके बाद में इन्होंने सेल्फ रेस्पेक्ट मूवमेंट को 1925 में फाउंड किया था। द्रविडर कज़गम जो है, जिसको जस्टिस पार्टी बोलते हैं, उसको भी इन्होंने फाउंड किया। ये जो है लोअर, लोअर कास्ट जो है, लोअर कास्ट के लोग हैं और वीमन हैं, उनके लिए इक्वल राइट्स की डिमांड करते हुए नजर आते थे। फिर फीचर्स क्या है वाइकोम सत्याग्रह के, तो ये नॉन वायलेंट मूवमेंट था, ठीक है। अनटचेबिलिटी और कास्ट डिस्क्रिमिनेशन के अगेंस्ट में ये मूवमेंट था। टेम्पल एंट्री मूवमेंट्स जो है उसकी शुरुआत यहाँ से हुई। प्लेस क्या है, तो केरला का जो वाइकोम टाउन है वहाँ से ये स्टार्ट हुआ था। छः सौ छः सौ चार दिन तक ये सत्याग्रह चला था। थर्टी मार्च 1924 को स्टार्ट हुआ था और नवंबर 23 1925 तक ये चला था। इसके कुछ फीचर्स देखें तो Gandhian based non non violent protest ये हुआ था। बीमन ने और जो अलग अलग कास्ट थी उन्होंने इसमें पार्टिसिपेट किया था। सॉलिडारिटी फॉर सोशल रिफॉर्म्स, ठीक है, कुछ ग्रुप जो है वो यहाँ पर सॉलिडारिटी को सर्च कर रहे थे यहाँ से। फिर सपोर्ट मिला इनको अकाली सिख जो है पंजाब के उनसे। फिर अनटचेबिलिटी को इन्होंने पॉलिटिकल इश्यूज में फोर फ्रंट पर लाकर खड़ा कर दिया। जॉर्ज जोसेफ जो है इनके बारे में अगर हम जानें तो इन्होंने वाइकोम सत्याग्रह को 1887 में ये पैदा हुए थे और बाद में इन्होंने वाइकोम सत्याग्रह को लीड किया। होम रूल मूवमेंट में भी इन्होंने पार्टिसिपेट किया था। इन्होंने द इंडिपेंडेंट लिखी है, यंग इंडिया के एडिटर भी ये रहे हैं। ये रावलट सत्याग्रह जो मदुरई में हुआ था उसके लीडर थे और नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को भी इन्होंने ज्वाइन किया था। नेक्स्ट है कुछ मेजर टेम्पल एंट्री मूवमेंट्स के बारे में भी पढ़ते हैं। तो एक है आपका अरुवीपुरम मूवमेंट जो कि 1888 में स्टार्ट हुआ था। ये पहला मूवमेंट था जो कि इक्वल राइट्स, बहुत सारे जो मूवमेंट्स चले थे उसमें कुछ मूवमेंट जो थे उसमें शुरुआत में ये भी एक शुरुआती मूवमेंट था जो कि टेम्पल एंट्री में इक्वल राइट्स की डिमांड करता था। श्री नारायण गुरु ने इसको लीड किया था। अरुवीपुरम जो विलेज है केरल में, वहाँ से ये स्टार्ट हुआ था। कालाराम टेम्पल एंट्री मूवमेंट 1930 में, इसमें जो है ज़्यादातर ये इक्वल राइट्स की तरफ बात करता था। टेम्पल एंट्री मूवमेंट भी था और इक्वल राइट्स के लिए भी लड़ता था। डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने इसको लीड किया था। अभी जो नासिक है वहाँ से ये स्टार्ट हुआ।
सत्याग्रह इन गुरुवयूर, ठीक है, ये जो है पहले टेंपल एंट्री के लिए था, बाद में इसको अबेंडन कर दिया। जब महात्मा गांधी और जो कांग्रेस ने कहा कि इसको अबेंडन करो तो अबेंडन कर दिया गया। ये के केलप्पन के द्वारा लीड किया जा रहा था, थ्रिशूर में ये स्टार्ट हुआ था। नेक्स्ट है राजा रवि वर्मा। तो अभी ये चर्चा में क्यों है, तो इनकी one seventy fifth birth anniversary जो है वो सेलिब्रेट की गई है, इसीलिए चर्चा में आ गए। इनके बारे में जानते हैं तो ये जो है त्रावणकोर में पैदा हुए थे। इनको father of modern Indian art भी बोलते हैं। ये अपनी अपनी जो पेंटिंग्स है उसके लिए बहुत ज़्यादा इनको, जा, इनको पहचान मिली है, ठीक है। और इन्होंने यूरोपियन टेक्निक्स का यूज़ किया है। राम स्वामी नायडू, ठीक है, इनके टीचर थे। थियोडोर जेनसन एक डच पेंटर थे, वो भी इनके टीचर रहे। केसर ए हिंद गोल्ड मेडल इनको मिला, ठीक है। सरकार जो है केरल की, उन्होंने ये अवार्ड इनके नाम पर ही रखा है। पेंटिंग्स की क्लासिफिकेशन करें तो theatrical compositions based on myths and legends, फिर पोर्ट्रेट्स भी बनाए और पोर्ट्रेट बेस्ड कंपोजिशन भी की हैं। इनकी कुछ ग्रेट पेंटिंग्स के नाम जाने तो a family of beggars, lady lost in thought, the heart broken, Draupadi dreading to meet Kichak, Parsi lady जो कि ये पूरी नहीं हो पाई, Shantanu and Matsyagandha, the orchestra and lady giving alms to the temple at the temple. ये इनकी कुछ फेमस पेंटिंग्स हैं। इनकी इंडियन आर्ट में कॉन्ट्रीब्यूशंस की अगर हम बात करें तो early proponent of lithography, lithography जो है वो इन्होंने स्टार्ट की, जिसमें हिंदू लिटरेचर के कैरेक्टर्स और सीन्स को डिपिक्ट करा। फिर union of Indian tradition and European art, ठीक है, इंडिया की ट्रेडिशनल आर्ट और यूरोपियन आर्ट को इन्होंने जोड़ दिया, ठीक है, और इन्होंने इंडिया की जो आर्ट है उसको वर्ल्ड क्लास लेवल तक लेके गए। मिथोलॉजिकल स्टोरीज में की इंसाइट्स प्रोवाइड की, ठीक है, जिसमें इन्होंने दुष्यंत की स्टोरी दिखाई, शकुंतला की स्टोरी दिखाई है, नल दमयंती की स्टोरी दिखाई है, राम की वरुण पर जीत दिखाई है। आर्टिस्ट ऑफ द पीपल, ठीक है, ये जो है अपनी पेंटिंग्स जो है उनकी कॉपीज़ अफोर्डेबल प्राइस पर अवेलेबल कराते थे लोगों तक। इनकी पोर्ट्रेल जो है हिंदू गॉड्स और गॉडेस की वो वर्शिप मटेरियल बन गई। लोग जो है लोअर कास्ट के लोग जो थे वो उन उनकी पेंटिंग्स जो थी देवी देवताओं की उनकी पूजा करते थे। फिर national mission for cultural mapping, तो जो हमारी सरकार है उसने क्या किया, आइडेंटिफाई किया और डॉक्यूमेंटेड किया जो फीचर्स हैं एक लाख विलेजेस से भी ज़्यादा अंडर दी मेरा गांव मेरी धरोहर प्रोग्राम के अंडर, ठीक है। अब जो मेरा गांव मेरी धरोहर सर्वे हुआ है इसमें क्या है कि हम कल्चरल आइडेंटिटी जो है उसको हम सर्च कर रहे हैं विलेज लेवल पर, ठीक है। सिटीजन्स को इन्वॉल्व कर रहे हैं कि वो क्या चीज़ उनके गांव को यूनिक बना रही है, वो उस चीज़ को शेयर करें। मैकेनिज्म क्या है कि कॉमन सर्विस सेंटर्स जो है विलेज लेवल एंटरप्रेन्योर है वो मीटिंग्स करते हैं लोकल्स के साथ में, फिर लोकल्स से पूछते हैं कि उनके गाँव में क्या चीज़ खास है। फिर कोऑर्डिनेशन कौन कर रहा है, तो मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर जो है वो सीएससी के साथ में, मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स के साथ में मिलकर पार्टनरशिप करे हुए है। विलेजेस को डिवाइड किया अलग अलग कैटेगरीज में, जिसमें इकोलॉजिकली, डेवलपमेंटली, स्कॉलास्टिकली हर तरीके से उनकी इम्पोर्टेंस पर कैटेगराइज किया हुआ है। कुछ एग्जाम्पल्स जो हैं जैसे कि सिंगौली, सिनौली, उत्तर प्रदेश की जो सिनौली है ये हड़प्पन साइट है, ठीक है, इसको आर्टिफैक्ट्स के लिए जाना जाता है जिस जो कि ब्रॉन्ज एज से बिलोंग करते हैं, ठीक है। फिर रैनी, ये उत्तराखंड में है, ये चिपको मूवमेंट के लिए फेमस है। 1974 में ये मूवमेंट था जिसमें हम फॉरेस्ट को बचाने की कोशिश कर रहे थे। फिर है सुकेती फॉसिल पार्क, ये हिमाचल प्रदेश में, शिवालिक फॉसिल पार्क भी इसको बोला जाता है। ये इसमें 2.5 million years old vertebrate fossils का कलेक्शन है, ठीक है। फिर है पांड्रे थन, जम्मू एंड कश्मीर में है, ये फोर्टीन सेंचुरी कश्मीरी संत और मिस्टिक पोइट जो है लाल देद, उनका ये गांव है जिसको लल्ला लालेश्वरी भी बोलते हैं और उनकी राइटिंग्स को हम बाक्स बोलते हैं, ठीक है। और एट सेंचुरी का शिव टेम्पल भी यहीं पर मिलता है। नेक्स्ट है बिश्नोई, ठीक है, राजस्थान की राजस्थान की केस स्टडी है, ठीक है। बिश्नोई एक जगह है राजस्थान में और एक कम्युनिटी भी है। तो केस स्टडी यहाँ पर की गई है कि हम कैसे नेचर के साथ में हारमोनी में रह सकते हैं। विलेजर्स जो वो ट्वेंटी नाइन प्रिंसिपल्स को फॉलो करते हैं जिसमें एनिमल्स और ट्रीज को वो बचाते हैं। नेक्स्ट है कि national mission for cultural mapping, इसकी अगर हम बात करें तो इसको मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर कल्चर ने 2017 में स्टार्ट किया था। गोल्स इसके ये हैं कि जो rich Indian art and culture heritage उसको हम प्रिजर्व करेंगे, उसकी हम कल्चरल मैपिंग करेंगे, जो आर्टिस्ट कम्युनिटी है उनकी एस्पिरेशंस को हम फुलफिल करेंगे और कल्चरल वाइब्रेंसी को और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनाएंगे। इसके कुछ की मिश की कंपोनेंट्स भी हैं, जैसे कि आइडेंटिफाई करेंगे प्लेसेस को जो कि कल्चरल हब हैं, ठीक है, कलाग्राम जिसको हम बोल सकते हैं, ग्रेड करेंगे आर्टिस्ट को, ठीक है, कल्चरल वर्चुअल प्लेटफॉर्म बनाएंगे लर्निंग के लिए, आ, जो आर्टिस्ट वेलफेयर स्कीम है उसको भी लेकर आएंगे, लोकल आर्टिस्ट की मैपिंग करेंगे और गुरु शिष्य परंपरा को और ज़्यादा बढ़ाएंगे। इंस्टीट्यूशंस कौन से इन्वॉल्व है तो C S C E governance services India limited जो है वो उसको टास्क दिया गया है मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के द्वारा कि वो जो है इस मिशन को कैरी आउट करेगी। मिशन को एग्जीक्यूट करा जा रहा है under the guidance of Indira Gandhi National Centre of the Arts. Broad level पर बात करें तो तीन इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव्स हैं इसके कि हम नेशनल कल्चरल अवेयरनेस अभियान चलाना चाहते हैं, आर्टिस्ट टैलेंट हब है, ठीक है, हम आर्टिस्ट जो है उनको हम सर्च कर रहे हैं, उनके टैलेंट को और ज़्यादा निखार रहे हैं और नेशनल कल्चरल वर्क प्लेस भी बनाना चाहते हैं। Indira Gandhi National Centre for the Arts की बात करें तो मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के अंडर आती है, 1987 में इस्टेब्लिश हुई है। इसके छः छः इसकी यूनिट्स हैं, कला निधि, कला कोश, जनपद संपद, कला दर्शन, कल्चरल इंफॉर्मेटिक्स एंड सूत्रधार। फिर है Indian knowledge systems in higher education. तो अभी जो यूजीसी है उसने ड्राफ्ट गाइडलाइंस जो है वो रिलीज़ की हैं कि किस तरीके से हम इंडियन नॉलेज सिस्टम को हम हायर education, अंडर ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सेज में इनकॉर्पोरेट कर पाएंगे। 2020 में जो आपका इंडियन नॉलेज सिस्टम जो है ये मिनिस्ट्री ऑफ education के द्वारा ये डिवीजन सेट की गई थी, जिसमें हम इंडियन नॉलेज सिस्टम को प्रमोट करते हुए नजर आ रहे थे। Expertise in the Indian knowledge system जो है इसको ऐड किया जाएगा नेशनल क्रेडिट फ्रेमवर्क में। की फीचर्स क्या हैं इन गाइडलाइंस के, तो क्रेडिट कोर्स जो है वो इसमें अवेलेबल कराए जाएंगे। ऑथेंटिक सोर्सेज से हम यहाँ पर पढ़ाई करेंगे, जैसे टेक्स्ट लिए जाएंगे, हिस्टोरिकल अकाउंट्स लिए जाएंगे, इंस्क्रिप्शंस को पढ़ाई की पढ़ाई करी जाएगी। इंडियन नॉलेज ट्रेडिशंस जो है वो कंटिन्यू रहेंगे, ऐसा ना हो कि हम मॉडर्न बन जाएं और अपने कल्चर को भूल जाएं। मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन जो है वो किसी भी इंडियन लैंग्वेज में हो सकते हैं, इंग्लिश और संस्कृत के अलावा। ट्रांसलेशन होगा टेक्निकल टर्म्स का संस्कृत से देवनागरी स्क्रिप्ट में और इंग्लिश में। अब इंडियन नॉलेज सिस्टम होता क्या है, तो इंडियन नॉलेज सिस्टम में क्या होता है, वो सिस्टमेटाइज डिसिप्लिन ऑफ नॉलेज होती है जो कि हाई डिग्री ऑफ सोफिस्टिकेशन जो एंशिएंट टाइप से अभी तक डेवलप हो पाई है, ठीक है। जैसे कि वेद्स हैं, उपनिषद्स हैं, तो ये सारी चीज़ें हमारी इंडियन नॉलेज सिस्टम में आएंगी, ठीक है, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ education के अंडर आता है। 2020 में इसको इस्टेब्लिश किया गया है, जिसमें हम इंटर डिसिप्लिनरी research करेंगे और इंडिया की जो नॉलेज सिस्टम है उसको और ज़्यादा प्रमोट करते करेंगे। मिसलिनियस में कुछ न्यूज़ है, पर्सनालिटी जो कि न्यूज़ में रही, जैसे कि स्वामी सहजानंद सरस्वती, ये एक सन्यासी और रिवॉल्यूशनरी थे जिन्होंने अपनी लाइफ को पॉलिटिकल और इकोनॉमिक इंडिपेंडेंसी जो है इंडियन पीपल की उस पर न्यौछावर कर दी, ठीक है। इन्होंने प्रोमिनेंट रोल प्ले किया है नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को शाहाबाद डिस्ट्रिक्ट जो है बिहार की और गाजीपुर डिस्ट्रिक्ट यूपी की यहाँ पर ऑर्गेनाइज करने में इन्होंने बहुत प्रोमिनेंट रोल प्ले किया है। 1924 से 28 तक इनकी एक्टिविटीज सेंटर्ड रही कि हम खादी को प्रमोट करें और जो फॉरेन गुड्स हैं उसका इन्होंने क्या किया था, प्रोहिबिशन किया था। इन्होंने किसान प्राण जो है उसको भी एड्रेस किया है। हेमू कालानी, ठीक है, तो इनका अभी 100 साल पूरे हुए हैं, इनकी बर्थ सेंचुरी मनाई गई है। सिंध रीजन में जो है ये पैदा हुए थे, ये रिवॉल्यूशनरी और फ्रीडम फाइटर थे जो उन्होंने इंडिया की आज़ादी के लिए काफ़ी कुछ किया है। इनको भगत सिंह ऑफ सिंध भी बोला जाता है। इन्होंने स्वराज सेना को भी ज्वाइन किया, एंटी ब्रिटिश लिटरेचर में इनका को ये डिस्ट्रीब्यूट करते थे और क्विट इंडिया मूवमेंट जो है 1942 का उसको भी इन्होंने ज्वाइन किया। 19 साल की छोटी सी उम्र में इनको पकड़ लिया गया था और इनको फांसी दे दी गई थी। नाड प्रभु हिरिया केम्पेगौड़ा, ठीक है, केम्पेगौड़ा। तो अभी क्या हुआ है कि इनका स्टैचू जो है वो बेंगलुरु में इनॉग्रेट किया गया है। ये एक एग्रीकल्चरल कम्युनिटी से आते हैं, बिलोंग करते हैं कर्नाटका से, ठीक है, और ये चीफ्टन थे विजयनगर अंपायर के अंडर, ठीक है। ये जो है इनको इनको बोला जाता है कि ये जो है इन्होंने बेंगलुरु को फाउंड किया था सिक्सटीन सेंचुरी में और डेवलप किया है 1000 लेक्स को इस बेंगलुरु के आसपास, जिससे कि ड्रिंकिंग और एग्रीकल्चरल नीड्स को पूरा किया जा सके। इन्होंने जो है प्रोहिबिट किया कस्टम को। कौन से कस्टम की? लेफ्ट अनमैरिड वीमेन जो है, अनमैरिड वीमेन अगर वो बंदी देवरू बनती हैं तो उनके लेफ्ट हैंड की दो उंगलियों को काट दिया जाता था। इस, इस कस्टम को इन्होंने क्या किया, बंद करवाया।
मल्टीलिंगुअल थे, इन्हें बहुत सारी लैंग्वेजेस भी आती थी। फिर जगत गुरु बसवेश्वरा, ठीक है, पीएम ने ट्रिब्यूट इनको पे किया है इनके बर्थ एनिवर्सरी में। ये ट्वेल्थ सेंचुरी के पोइट और पोइट हैं और कर्नाटका में बॉर्न हुए थे। सोशियो रिलीजियस रिफॉर्म्स के लिए जाने जाते हैं, अनुभव मंटप के लिए जाने जाते हैं, वचन लिटरेचर और लिंगायत मूवमेंट के लिए इनको जाना जाता है। इन्होंने बसा पुराण भी लिखा है, जो कि इन बसा पुराण लिखी गई है जो कि पालकुरी कुरिकी सोमा सोमनाथ ने लिखी है, जो कि इनकी लाइफ के बारे में सब कुछ बताती है। इन्होंने जेंडर और कास्ट डिस्क्रिमिनेशन को रिजेक्ट किया, सुपरस्टिशियस रिचुअल्स को इन्होंने रिजेक्ट किया था, अहिंसा को प्रमोट करते थे, साथ ही साथ में ये जो है शिव के पुजारी थे। फिर है बाबू जगजीवन राम, तो इनके लिए पीएम ने क्या किया है, ट्रिब्यूट पे किया है इनके बर्थ एनिवर्सरी पर। बिहार में ये पैदा हुए थे, फ्रीडम फाइटर थे, प्रोमिनेंट लीडर थे अनटचेबल के। इन्होंने अखिल भारतीय रविदास महासभा को को भी फाउंड किया था, all India depress class league भी इन्होंने बनाई थी। 1935 में ये हैमंड कमीशन के बिफोर अपीयर हुए थे और इन्होंने पहली बार वोटिंग राइट्स मांगे थे दलित के लिए। डॉक्टर केशव राव बलीराम हेडगेवार के बारे में बात करें तो ये फर्स्ट अप्रैल 1889 को पैदा हुए थे नागपुर में, ठीक है। इन्होंने मेडिकल एग्जाम को पास किया था, फ्लाइंग कलर से बहुत अच्छे मार्क्स से पास किया था, नागपुर में वापस आए और इन्होंने जो है अपनी जो पोजीशन है डॉक्टर की उसको इन्होंने डिक्लाइन कर दिया था अपनी कंट्री के भलाई के लिए, ठीक है। इन्होंने क्या किया है, इनका गोल था इंडिया की आज़ादी ही इनका सबसे बड़ा गोल था। इनकी ज़िंदगी का बस एक ही गोल था कि इंडिया को आज़ाद कराना है। इन्होंने वंदे मातरम मूवमेंट को पायनियर किया था। फिर सी वाई चिंतामणि, ठीक है, तो ये टेन अप्रैल 1880 को पैदा हुए थे विजयनगरम आंध्र प्रदेश में। इनको गोपाल कृष्ण गोखले भी को ये जो है अपना पॉलिटिकल मेंटर मानते थे, ठीक है। और 1898 में इन्होंने कांग्रेस को ज्वाइन किया। इनको वाइजैक स्पेक्टेटर न्यूज़पेपर के एडिटर के तरीके से भी अपॉइंट किया गया। उसके बाद में इनका नेम, इन्होंने उस न्यूज़पेपर का नाम जो है इंडियन हेराल्ड कर दिया था। द लीडर जो था वो इंग्लिश नेशनलिस्ट न्यूज़पेपर था। फर्स्ट ज्वाइंट एडिटर्स ये बने थे चिंतामणि और गानेंद्र नाथ गुप्ता द लीडर के पहले ज्वाइंट लीडर्स बने थे। इन्होंने कांग्रेस को 1918 में छोड़ दिया था, लिबरल पार्टी बनाई थी सुरेंद्रनाथ बनर्जी के साथ में। इनको education मिनिस्टर के तौर पर भी यूपी के अपॉइंट किया गया था under the government of India act 1919। Next है वी वी सुब्रमण्य अय्यर, ठीक है, तो ये 2 अप्रैल 1881 को पैदा हुए थे। विलेज जो है वो है बाराकनेकरी और तिरुचिरापल्ली जो है डिस्ट्रिक्ट, वहाँ पर मद्रास प्रदेश की, वहाँ पर ही पैदा हुए थे। बैरिस्टर ऑफ लॉ एग्जामिनेशन जो है लंदन में, उसको इन्होंने पास किया, लेकिन इन्होंने डिग्री लेने से मना कर दिया। अय्यर जो है उन्होंने इंडिया हाउस को विजिट करना शुरू किया था और जो कि पहले एक पॉपुलर हैंगआउट था इंडियन नेशनलिस्ट का लंदन में। जब वो पौंडीचेरी आए तो उन्होंने यूथ को जो है वेपन्स का यूज़ करना सिखाया, ऐसा कहा जाता है, और इन्होंने डिलीवरी करी थी वेपन्स की दूसरे रेवोल्यूशनरीज के लिए, ऐसा एले किया जाता है इनको, ठीक है। इन्होंने तमिल स्कॉलर्स, ये बहुत ही अच्छे तमिल स्कॉलर थे। इन्होंने इंग्लिश ट्रांसलेशन किया है वीर सावरकर की मराठी बुक जो है स्वतंत्र समर ऑफ 1857। इन्होंने जो है तमिल लिटरेचर को ट्रांसलेट किया है इंग्लिश में। ब्रिटिश ने जब इनको क्या किया था, जेल में कैद कर दिया था, तब इन्होंने अपना समय क्या किया है, यूज़ किया है कैसे कि जो तमिल की लिटरेचर थी उसको ये इंग्लिश में ट्रांसलेट करते थे। फिर है सागरमल गोपा, ठीक है, ये 3 नवंबर 1900 को पैदा हुए थे जैसलमेर में, ठीक है। और इन्होंने क्या किया है, प्रजामंडल को आउटलॉ किया और जैसलमेर के लोगों को इंस्पायर किया फ्रीडम स्ट्रगल के लिए। महात्मा गांधी के नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को 1921 में इन्होंने ज्वाइन किया था और इन्होंने जवाहर सिंह जो है की एट्रोसिटीज़ को अपनी बुक गुंडा राज ऑफ जैसलमेर में लिखा है। सी एफ एंड्रयूज ये इंग्लैंड में पैदा हुए थे 12 फरवरी 1871 को, 20 मार्च 1904 को इंडिया में आए थे और सेंट स्टीफेंस कॉलेज जो दिल्ली में है उसमें इन्होंने एडमिशन ले लिया। ब्रिटिश रूल के अगेंस्ट में ये महात्मा गांधी के साथ में मिलकर इन्होंने फाइट किया, गोपाल कृष्ण गोखले के साथ में भी मिलकर इन्होंने फाइट किया था। ये है क्लोज फ्रेंड किसके, रविन्द्रनाथ टैगोर जी के। अफ्रीका में एंड्रूज जो है उन्होंने कोलैब किया था महात्मा गांधी जी के साथ में मिलकर, और एंड्रूज जो है उनके उनको उन्होंने क्या किया है, महात्मा गांधी और रविन्द्रनाथ को एक साथ लेकर आए हैं, ऐसा भी कहा जाता है। अब कुछ पेंटिंग्स और आर्ट फॉर्म जो कि न्यूज़ में रही, जिसमें है बासोली पेंटिंग। ये जो है अपनी मिनिएचर आर्ट स्टाइल के लिए जानी जाती है। कठुआ डिस्ट्रिक्ट जो है जम्मू कश्मीर, वहाँ पर वहाँ से ये हेल करती हैं, ठीक है। इनको जीआई टैग भी मिल चुका है। ये पहला इंडिपेंडेंट जीआई टैग प्रोडक्ट है जम्मू रीजन का। इसको फर्स्ट स्कूल ऑफ पहाड़ी पेंटिंग्स भी बोला जाता है, ठीक है। और ये जो है संग्राम पाल और उसके बाद में कृपाल पाल के अंडर फ्लरिश की गई थी। पेपर क्लोथ वुड पर ये पेंट की जाती हैं नेचुरल कलर्स और डाइस से। इसमें ब्राइट और बोल्ड कलर्स जैसे रेड, येलो और ब्लू का यूज़ किया जाता है बॉर्डर्स पे, और फ्लैट बैकग्राउंड इसका जनरली होता है। इसमें प्रोमिनेंट नोज दिखाई जाती है और आईज जो हैं वो लोटस शेप्ड होती हैं। नेक्स्ट है गोंड पेंटिंग। गोंड पेंटिंग मध्य प्रदेश की है, उसको जीआई टैग मिल चुका है। ये ट्रेडिशनल आर्ट है गोंड ट्राइब की मध्य प्रदेश में। इसमें क्या है कि इसमें माना जाता है कि गुड इमेज को अगर हम देखेंगे तो इससे गुड लक आएगा। इसमें nature, tree, plant, animal, moon, sun, river, rain, god, goddesses, geometric pattern सब कुछ दिखाया जाता है। वॉल और फ्लोर दोनों पर ही हो सकती है घरों के। नेचुरल कलर्स का इसमें यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट है थीरा महोत्सवम, ठीक है। पूथान और थीरा जो है एंशिएंट फोक डांस हैं जो कि परफॉर्म होते हैं थीरा महोत्सवम के टाइम में केरल में। इसको हर साल जो है परफॉर्म किया जाता है पूरम फेस्टिवल में। थीरा और पूथाम जो है वो लेफ्टिनेंट्स थे लॉर्ड शिव के, ऐसा माना जाता है। गॉडेस काली के साथ में इनको आ, के के साथ में इनको भेजा गया था जिससे कि द्वारका का वध किया जा सके। द्वारका का जब वध हो गया उसके बाद थीरा और पूतना ने डांस किया था काली माँ के साथ में मिलकर अपनी जीत को सेलिब्रेट करने के लिए। इस, इसको मानते हुए ये सेलिब्रेट किया जाता है, ये जो त्यौहार है। मन्नन और पेरू मन्नन कम्युनिटीज़ इसको के, की जो कम्युनिटीज़ हैं वहाँ से डांसर आते हैं। मेन म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट यहाँ पर पारा बजता है। इंपॉर्टेंट साइट्स जो न्यूज़ में रही, रंग घर। रंग घर जो है वो अहोम किंगडम के एरा को दिखाता है। ये पहला एम्पी थिएटर था एशिया का, ठीक है। और इसको बिल्ड किया है स्वर्ग देव प्रमोद सिंह ने 1744 में। शेप इसका ऑक्टागोनल है। अब ये जो है एंजॉयमेंट के लिए बनाया गया था, स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ के लिए बनाया गया था, जो अहोम डायनेस्टी की रॉयल फैमिलीज थी उसके लिए। दो मंजिला बिल्डिंग है इसकी, इन्वर्टेड रॉयल अहोम बोट की तरह ये लगता है। फिर है शारदा पीठ। गवर्नमेंट जो है प्लानिंग कर रही है कि शारदा पीठ को ये करतारपुर कॉरिडोर के तरीके से खोल दे। करतारपुर कॉरिडोर जो है दो इंपॉर्टेंट सिख श्राइन्स को जोड़ता है, डेरा डेरा बाबा नानक पंजाब और गुरुद्वारा दरबार साहिब जो पाकिस्तान में, इनको ये जोड़ता हुआ नजर आता है। शारदा पीठ जो है ये हिंदू कम्युनिटी की बहुत ही पूजनीय स्थल है और इसको गॉडेस सरस्वती का घर माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि एंशिएंट सेंटर है ये लर्निंग का, जो कि नीलम वैली में इस्टेब्लिश्ड है पाकिस्तान के। नेक्स्ट है विस्लिंग विलेज। तो हम एक एमपी हैं, उन्होंने प्रेजेंट किया है कि डेवलपमेंट रिपोर्ट कोंगथोंग विलेज की मेघालय में। ये इंडिया का इकलौता विस्लिंग विलेज है। इसको जो है संसद आदर्श ग्राम योजना के तहत अडॉप्ट भी किया गया है। ये ईस्ट खासी हिल्स में मिलता है मेघालय के। इसको विस्लिंग विलेज बोलते हैं क्योंकि यहाँ पर क्या होता है, जिंग जिंगरवाई लावी बोला, लावी का यूनिक ट्रेडिशन है, ठीक है। यहाँ पर क्या होता है, song of the clans first woman, ये ट्रेडिशन जो है जिसके अंडर क्या होता है कि मदर जो है वो एक ट्यून क्रिएट करती है अपने बच्चे के लिए, जो नया नया जो बच्चा अभी पैदा हुआ है उसके लिए एक नई ट्यून जो है वो मदर क्रिएट करती है। और ये जो ट्यून्स हैं वो उन बच्चों के नाम के तौर पर यूज़ किए जाते हैं, इसीलिए इसको विस्लिंग विलेज बोलते हैं। नेक्स्ट है कामाख्या टेम्पल। तो कामाख्या टेम्पल कॉरिडोर जो है उसको रिवैम्प किया जा रहा है काशी विश्वनाथ और श्री महाकाल महालोक कॉरिडोर के लाइंस पर, ठीक है। फिर ये जो है ये डेडिकेटेड किया गया है गॉडेस कामाख्या के लिए, जो कि इक्यावन शक्तिपीठ हैं उसमें से एक है। नीलांचल हिल्स में गुवाहाटी में ये मंदिर देखने को मिलता है, ब्रह्मपुत्र रिवर के बैंक्स पर है। चार चैम्बर्स है, गर्भगृह है और तीन मंडप इसमें है। अम्बुवाची मेला के लिए ये मंदिर बहुत फेमस है। फिर है सांची। सांची मध्य प्रदेश में जो है ये कंट्री की पहली सोलर सिटी बनने के लिए बिल्कुल तैयार हो चुकी है। बुद्धिस्ट मॉन्यूमेंट जो है सांची में वो यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। जो प्लेसेस बुद्धिज्म से रिलेटेड है, ये सांची बुद्धिज्म से रिलेटेड है, लेकिन डायरेक्टली बुद्धा की लाइफ से रिलेटेड नहीं है, अशोका से ज़्यादा रिलेटेड है अगर हम बात करें बुद्धा से कंपेयर करें तो, ठीक है। इसमें बुद्धिस्ट मॉन्यूमेंट्स हैं और ये सांची स्तूप के लिए बहुत फेमस है। सांची स्तूप जो है उसमें चार गेटवे हैं जो कि बुद्धा की लाइफ को शोकेस करते हुए नजर आ रहे हैं। फिर है मोनास्ट्रीज जो कि न्यूज़ में है। हेमिस मोनास्ट्री जो कि यहाँ पर क्या है कि जी ट्वेंटी समिट में जो डेलीगेट्स आए थे वो हेमिस मोनास्ट्री में भी घूमने गए। Hemis monastery largest monastic institution है लद्दाख में और ये इंदस रिवर के वेस्टर्न बैंक्स पर सिचुएटेड है। Dragon order of Mahayana Buddhism जो है उसको ये बिलोंग करती है। थिक्सी मोनास्ट्री जो है यहाँ पर भी इन्हीं लोगों ने विजिट किया है। ये तिब्बतन बुद्धिस्ट गोम्पा जो है उसको ये लिंक करती है गेलुगपा सेक्ट से और ये थिक्सी हैमलेट लद्दाख में सिचुएटेड है। कुछ जीआई टैग्स जो कि न्यूज़ में रहे तो नागरी दुबराज राइस, छत्तीसगढ़ के नागरी दुबराज राइस वैरायटी है उसको जीआई टैग मिल चुका है। जीरा फूल राइस को 2019 में टैग मिला था, अब दुबराज जो है ये दूसरा राइस बन गया जिसको टैग मिला है। माँ दुर्गा स्वास्थ्य समूह जो ये सेल्फ हेल्प ग्रुप है धमतरी डिस्ट्रिक्ट का, वो इसको हार्वेस्ट करते हैं और जीआई टैग के लिए उन्होंने अप्लाई किया था। नगरी दुबराज जो है ये बासमती है छत्तीसगढ़ का, क्योंकि इसमें बहुत अच्छी खुशबू आती है। वाल्मीकि रामायण की, वाल्मीकि की जो रामायण है उसमें इस चावल की जिक्र है। फिर है मन मादुरई पॉटरी, मन मदुरई पॉटरी जो है तमिलनाडु की, इसको भी जीआई टैग मिला है। ये यूनिक तरीके की क्ले है जो कि वाटर बॉडी से लाई जाती है। नेदनकुलम नाथपुरा की सुंदरनाथपु जगह से लेकर आई जाती है। वहाँ से जो क्ले आती है वहाँ उसी क्ले से ये पॉट्स बनाए जाते हैं, ठीक है। और इसमें सिर्फ मिट्टी और पानी का ही यूज़ किया जाता है। बैगई रिवर जो है उससे ये जो क्ले है वो आती है बैगई रिवर से। लद्दाख वुड कार्विंग की बात करें तो प्राइम मिनिस्टर ने अपलोड किया GI tag for Ladakh wood carving. Wood carving जो लद्दाख की है ये बहुत ही वाइब्रेंट आर्ट फॉर्म है लद्दाख का। इससे एक्सपोर्ट होगा, बूस्ट हमारा और प्रमोट होगा गुड्स इंटरनेशनल लेवल पर, और इससे इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी आएगी प्रोड्यूसर्स और स्टेक होल्डर्स के लिए। कुछ फेस्टिवल्स भी न्यूज़ में रहे, उनको भी देखेंगे। बुमचू फेस्टिवल, ठीक है, तो अभी क्या हुआ, बुमचू फेस्टिवल को सिक्किम में जो है ताशिंगडिंग मोनेस्ट्री उसमें सेलिब्रेट किया गया है। ये जो फेस्टिवल है ये सुपर नेचुरल अकरेंस जो है चोग्याल चाकदोर नामग्याल का, उसको ये कमेमोरेट करती है। बुमचू का मतलब होता है pot of sacred water. Next है पुष्कर, पुष्करम फेस्टिवल। तो बारह दिन का ये जो फेस्टिवल है ये वाराणसी में जो तेलुगु स्पीकिंग पीपल हैं वो ये मनाते हैं। पुष्करलु का मतलब होता है वर्शिप ऑफ बारह सेक्रेड रिवर्स, ठीक है, जो कि बारह साल में अपीयर होती हैं, ऐसा दिखाया जाता है, जिसमें गॉड जो है, गॉड पुष्कर बारह सालों में हर साल जो है बारह साल में हर बारह साल में अपीयर होते हैं, इसलिए बारह रिवर्स की पूजा इसमें की जाती है। कौन कौन सी रिवर्स है? गंगा, यमुना, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, भीमा, ताप्ती, नर्मदा, सरस्वती, तुंगभद्रा, सिंधु एंड प्राणहिता। ठीक है, तो ये सेलिब्रेशन होता है बारह सालों में एक बार हर हर रिवर के अलोंग किया जाता है। फिर है त्रिशूर पूरम। तो प्राइम मिनिस्टर ने केरला का लार्जेस्ट हनुमान स्टैचू है पचपन फीट लंबा, उसको क्या है, सीताराम तो स्वामी टेंपल जो है त्रिशूर पूरम फेस्टिवल के टाइम पर अनवेल किया है। ये लॉर्ड श्री सीताराम, लॉर्ड अयप्पा और लॉर्ड शिव के लिए डेडिकेटेड मंदिर है। फिर कुछ ट्राइब्स न्यूज़ में रही, उसको भी देखेंगे। तो है कट्टू नायकन ट्राइब। ऑस्कर अवार्ड जो है एक डॉक्यूमेंट्री थी एलिफेंट विस्परर्स की, उसको ऑस्कर अवार्ड जो है वो दिया जा रहा है। ये ट्रिब्यूट है कंजर्वेशन लीगेसी जो कट्टू नायकन ट्राइब की, उसके ट्रिब्यूट ये दिया जाएगा ऑस्कर अवार्ड जो है। ये जो है 75 पीवीटीजीज में से एक ये ट्राइब है जो कि तमिलनाडु और केरला मिलती है। यहाँ पर बहुत सारी लैंग्वेज बोली जाती हैं, द्रविडियन लैंग्वेजेस बोली जाती हैं। यहाँ पर जो है अपने कल्चर से ये बहुत ज़्यादा ये रूटेड हैं, अपने एनिमल्स, बर्ड्स, ट्रीज, रॉक्स और स्नेक्स की बहुत ज़्यादा ये पूजा करते हैं। हक्की पिक्की की बात करें तो कुछ मेंबर्स है इस ट्राइब के, ठीक है, वो फंस गए हैं सूडान में, क्योंकि सूडान में इंटरनल वॉर हो गया। ये जो है शिवमोग्गा, देवनागरी और मैसूर डिस्ट्रिक्ट जो है कर्नाटका की, वहाँ पर ये रहते हैं। इनको ट्रेडिशनल और हर्बल मेडिसिन की बहुत ज़्यादा नॉलेज है। मैट्रियार्कल ग्रुप इनके बने हुए हैं। ये इंडो आर्यन लैंग्वेज को बोलते हैं। बागरी में ये बात करते हैं घर पर, और जब अगर डेली बिजनेस इनको करना है, बाहर बात करना है, तो ये कन्नड़ बोलते हैं। कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ जिसमें है शिला भत्तरिका। तो रिसर्चर्स जो हैं Pune based Bhandarkar Oriental Research Institute में उन्होंने क्या किया, डिकोड किया है चालुक्यन कॉपर प्लेट मैन्युस्क्रिप्ट्स को, और जिससे कि शिला पत्रिका के बारे में हमें नई जानकारी मिली है। सेवन सेंचुरी संस्कृत पोइटेज जो थी उन्होंने ये शिला पत्रिका को बनाया था, ठीक है, और वो कौन थी, डॉटर थी सत्यसराय की। टाइटल जो है सत्यसराय, ये चालुक्यन एम्परर जो है पुलकेशिन सेकंड जो है उनको ये टाइटल दिया गया था, और ये माना जाता है कि वो वाइफ थी राष्ट्रकूट रूल रूलर जो थे ध्रुव, उनकी ये वाइफ थी, ऐसा माना जाता है। अभिलेख पटल, तो पीएम ने अभिलेख पटल जो है पोर्टल है ये, इसको प्रेस किया है। एक करोड़ पेजेस जो हैं हिस्टोरिकल रिकॉर्ड्स के इसमें मेंटेन करे गए हैं। ये फुल फीचर्ड वेब पोर्टल है जिसमें नेशनल आर्काइव्स ऑफ इंडिया तक आपको एक्सेस मिल जाता है डिजिटल डिजिटाइज्ड वे में। साथ ही साथ में क्या होगा, साथ ही साथ में एक इनिशिएटिव जो है आ, ये लिया गया है जिसमें हम इंडिया की जो हिस्ट्री है इसको और हम प्रमोट कर रहे हैं, इंडिया के जो रिकॉर्ड्स हैं उसको हम दिखा रहे हैं, जो हमारे हिस्टोरिकल रिकॉर्ड्स हैं। और इसी के साथ ही साथ में हमने क्या किया है कि अपना जो अपडेटेड मटेरियल था जिसमें आज हमने SOCIAL ISSUES को कवर किया और कल्चर को कवर किया है, इसी के साथ ही हमारा अपडेटेड मटेरियल का पार्ट टू भी कवर हो गया है। अब हमें इतना कॉन्फिडेंस आ गया है कि अब तो चाहे कोई भी क्वेश्चन आ जाए हम सबको टैकल कर पाएंगे। अगर इस लेवल का कॉन्फिडेंस आपको आया है तो आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, जिससे कि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले और आप उसको देखकर खुद को और अपडेट कर पाएँ।